हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल fizixium पर। मैं आज 63 क्वेश्चंस लेकर के आया हूं arihant के samplepaper से, जो सीबीएसई बोर्ड के लिए, जो टर्म वन के लिए जो उन्होंने बुक बनाए हैं उसके complete solutions हैं यहाँ पर। उम्मीद करते हैं आपने कल वाला एक कंप्लीट video देख लिया होगा, जो माइंड मैप टाइप का हमने एक बनाया था, कंप्लीट एक डेढ़ घंटे का video है। आप उसको कंप्लीट नोट डाउन कर लें अगर आप जानते हैं ऑलरेडी पूरा का पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यानी कि ELECTRIC FIIELD and ELECTRIC FORCES, then आप इसको आ, देखें और इसको प्रैक्टिस करें, ठीक है। और इसके आगे हम लोग कंप्लीट पूरे के पूरे बुक का सॉल्यूशन हर दिन लेकर के आएंगे। हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप इन सारे ही सॉल्यूशंस को देखें भी और बुक से भी मिलाएं कि आप बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं, है ना। और मैं कोशिश करूंगा कि जो भी क्वेश्चंस हैं उसके अराउंड कुछ और थ्योरीज वगैरह हों तो हम उसको भी यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, है ना। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास जो स्क्रीन पर आ ही रहा होगा, है ना, जो बगल में दिख रहा है आपको। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन हमें दिख रहा है हम उस क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं। कह रहा है कि if a plastic rod rubbed with a fur is made to touch two small pith ball suspended nearby, then which figure shows their final configuration. कहने यहाँ पर यह चाह रहा है कि दो बॉल है हमारे पास, दो चार्ज्ड बॉल है, है ना। और बेसिकली चार्ज कैसे हुआ यहाँ पर देखो, if a plastic rod है ना रब्ड विद अ फर, एक प्लास्टिक के रॉड को हमने एक फर से रब किया है। कहना यह चाह रहा है कि मान लो कि एक प्लास्टिक का रॉड है ये, है ना, जो ये रहा रॉड, ठीक है, ये प्लास्टिक का रॉड है, is it okay. और हमने इसको एक बिल्ली का खाल या कह सकते हो ना, कैट फर कह सकते हो इसको, हमने ये इससे इसको रब कर दिया। आपको पता है कि रबिंग प्रोसेस में चार्ज होता है ना, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में चार्ज का ट्रांसफर हो जाता है। तो इससे ये हुआ होगा कि जो मान लेते हैं कि जो प्लास्टिक का रॉड है इस पे कुछ निगेटिव चार्जेस आ गए होंगे। आपको पता होना चाहिए कि प्लास्टिक के रॉड पर निगेटिव चार्ज आता ही है और कैट फर पे पॉजिटिव चार्ज आता है, है ना। आपने ये बेसिक थ्योरीज में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो ये बात आपसे याद रखना है कि कैट फर पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, रॉड पे निगेटिव चार्ज आ रहा है। अब इस रॉड को इसने क्या किया, इस रॉड से दो पीथ बॉल, तो मान लेते हैं ऐसे ऐसे पहले कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से सपोज करते, ये आंसर नहीं है, हम इसके ऊपर बात टिक नहीं लगा रहे हैं, चलो हम इसको हटा दे रहे हैं, है ना। तो हम क्या कर रहे हैं कि एक कॉन्फ़िगरेशन की तरह मान लेते हैं दो बॉल लटका होगा दो रस्सी से, ऐसे के छत से हमने एक रस्सी से दो बॉल को लटका दिया है। अब दोनों को ही हमने इस प्लास्टिक रॉड से टच करवा दिया, दोनों ही मेटल बॉल है, है ना। पिथ बॉल का मतलब होता है मेटालिक बॉल, metallic balls. अब सोच के देखो क्या होगा कि दोनों ही बॉल के ऊपर निगेटिव चार्ज आ जाएंगे क्या? अगर हम निगेटिव चार्ज से मेटालिक बॉल को टच करवा दिए तो उस पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा, यानी कि इस पे भी निगेटिव चार्ज हो गया, इस पर भी निगेटिव चार्ज हो गया, तो निगेटिव निगेटिव क्या करता है, निगेटिव चार्ज निगेटिव वाले क्या करेगा, रिपेल ईच अदर करेगा, है ना। तो ये इसके ऊपर फोर्स लगा देगा, ये इसके ऊपर फोर्स लगा देगा, जो कूलम्बिक फोर्स होगा यहाँ पर। समझ में आया बात? तो सीन क्या हो जाएगा, अगर हम यहां से ही ऐसे करके इसको टच करवा दिए तो दोनों तो रिपेल करेगा, दोनों दूर भाग जाएगा ना। I think that configuration matches with B option, है ना। ये बात एकदम समझ में आ गया कि नहीं आया? इज दैट ओके? समझ में आ गया? अब सपोज करते हैं इसी में एक एग्जांपल क्या हो सकता है कि ऑलरेडी, यहाँ पर एक सीन ये हो सकता है कि ऐसे दूर दूर, है ना, हमने ऐसे करके बॉल को ऐसे रखा हुआ है, दूर दूर रखा हुआ है, कुछ सेपरेशन रख करके। अब इस पे कहा कि इसने, आ, इसके ऊपर एक प्लास्टिक के रॉड को हमने इस तरह से चार्ज किया, है ना, तो प्लास्टिक रॉड से हमने इसको टच करवा दिया। ये किससे टच करवाया? एक निगेटिव चार्ज वाले से टच करवाया। निगेटिव चार्ज मतलब प्लास्टिक रॉड से हमने इसको टच करवाया। साथ ही साथ एक हो सकता है यहां पर कि हमने इबोनाइट, मेरा हैंडराइटिंग कमाल का है ना, तो इबोनाइट रॉड से हमने इसको टच करवाया। इबोनाइट के रॉड से के ऊपर हम लोग जानते हैं कि पॉजिटिव चार्ज आता है, नहीं पता है तो पता कर लीजिए कि इबोनाइट रॉड को अगर हम सिल्क क्लॉथ से अगर हम रब करते हैं तो इबोनाइट के रॉड पे पॉजिटिव, सिल्क क्लॉथ पे निगेटिव चार्ज आता है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि इससे, अ, कंडीशन, फाइनल कंडीशन क्या हो जाएगा कि अभी इस बॉल पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, दोनों क्या करेगा, दूसरे को अट्रैक्ट कर लेगा। तो फाइनली कैसा सीन दिखेगा हमको, कुछ इस तरह का दिखेगा क्या कि बॉल्स ऐसे आ जाए, आ जाएंगे, ये आगे बात समझ में, ये अट्रैक्ट कर लेगा यहां पर। तो समझ में आ गया बात? यानी कि अगर ये कहता कि अगर हमने एक को प्लास्टिक रॉड से टच करवाया, दूसरे को इबोनाइट रॉड से टच करवाया, after rubbing, after rubbing then C configuration match कर जाता। ए और डी होने का कोई कंडीशन है ही नहीं। ए कंडीशन होने का चांस तब होता है जबकि दोनों ही बॉल न्यूट्रल है, तभी हो सकता था। एकदम अच्छे समझ में आ गया बात। तो यहां पर हमारे पास बी ऑप्शन करेक्ट आ रहा है। अब आगे बढ़े, चलो ठीक। कह रहा है कि फिर से कॉम्ब है जो कंघी होता है, runs through one's dry hair, attract small piece of paper. आप लोग बचपन में ये सब काम किए होंगे कि प्लास्टिक के रॉड से अगर हम, हम बाल को रब करते हैं तो वो जो कागज का जो छोटा छोटा बुरादा होता है उसको टच करने लगता है, खींचने लगता है, है ना। हाँ, ये आप लोग को पता है ये क्यों होता है, यही पूछ रहा है।
अब पता है कॉम्ब एक गुड कंडक्टर तो है ही नहीं, वो तो प्लास्टिक का होता है। और हम लोग ये भी जानते हैं कि नटराज का जो स्केल होता था उससे भी हम लोग करते थे पेन से, ये पेन से अगर हम ऐसे से करें और, अ, पेपर को ऐसे उठाए तो ये भी हो जाता था, ये तो कंडक्टर थोड़ी ना है। तो सीधा सीधी पहला बात है, ये तो पहला गलत हो गया है ना, ए ऑप्शन तो गलत हो गया। Paper is a good conductor, obviously not, हाँ ना, पेपर तो गुड कंडक्टर है ही नहीं। अब अगर atom of the paper get polarised by the charged comb, ये हो, कंडीशन हो सकता है। अब इसमें क्या कहानी है कि अगर सपोज करते हैं ये रहा हमारा जो प्लास्टिक का स्केल है, या चलो ठीक है कंघी ले लेते हैं, कॉम्ब है, ठीक है, ये है ना, ये जो कंघी हमने इसके ऊपर हम यहाँ पर हमने पेपर टच करवाया, ये पेपर है, ये क्या है, पेपर है, और ये क्या है हमारा कॉम्ब है। अब क्या हुआ कि ये ऑलरेडी मान लो कि इसके ऊपर हमने पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है, है ना, एज्यूम कर लेते हैं। अब ये प्लस है, ये तो न्यूट्रल था, पेपर कैसा था इनिशियली, इनिशियली न्यूट्रल, इस पे कोई चार्ज तो था नहीं। तो क्या हुआ, इस प्लस ने इसके एटम को, इसके एटम, ये प्लस वाले ने इसके एटम के इस हिस्से में निगेटिव चार्ज पोलराइज करवा दिया। याद है इंडक्शन प्रोसेस, इस हिस्से में निगेटिव चार्ज रख दिया, समझ में आया। और दूसरे हिस्से में जो दूर वाला पार्ट है, दूर वाले हिस्से में अगर हम ऐसा एज्यूम करें कि इस हिस्से में पॉजिटिव चार्ज कर दिया। अब ये मान लो ग्राउंड से टच है तो पॉजिटिव चार्ज जमीन में चला गया, है ना, अर्थिंग हो गया इसका, तो है ना, ऐसा हो गया। तो फाइनली क्या दिखेगा इसके ऊपर, निगेटिव चार्ज। अब निगेटिव चार्ज प्लस वाले क्या करेगा, अट्रैक्ट ही तो करेगा। बात समझ में आया। तो ये, ये पोलराइजेशन हो गया। पोलराइजेशन मतलब जो मेटालिक बॉडी था, जो न्यूट्रल था, अब उस पर चार्ज आ चुके हैं। तो यहां पर ये सीन हुआ है, सी करेक्ट आंसर है यहाँ पर। कॉम्पोजिशन मैग्नेटिक प्रॉपर्टी नहीं, कॉम्ब में ऐसा कुछ नहीं होता है ना। तो चलो अब आगे बढ़े। Okay, one metallic sphere A is given positive charge whereas another identical, identical, देखो यहां पर वर्ड समझना एक एक चीज को, आइडेंटिकल लिखने का मतलब एकदम डिट्टो एक जैसा, है ना। अगर हम ये कहें कि मेरे पास एक मेटालिक बॉल है, एक और मेटालिक बॉल है, तो हम दोनों का दोनों स्फेरिकल शेप में है, जैसा ए है वैसा ही बी है, ये कहना चाहता है ना। तो ये सपोज कर लेते हैं ए चार्ज मेटालिक बॉल है और दूसरा बी है। और एक और बात याद रखना है कि मेटालिक स्फीयर मतलब कंडक्टिंग स्फीयर, और कंडक्टर के अंदर में चार्ज नहीं होता है, है ना, हमें ये पता है। अब कह रहा है कि, अ, ए को हमने यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज दिया है, तो सारे ही चार्ज कहाँ होंगे, इसके सरफेस पर होंगे। बात समझ में आ गई। और B of exactly same mass as A, equal amount of negative charge रख दिया इस पे, है ना, बी पे निगेटिव चार्ज यहाँ पर हमने रख दिया है। देन क्या होगा, कहने का मतलब ये है कि एक मेटालिक बॉल ए को हमने पॉजिटिव चार्ज दिया, बी को हमने निगेटिव चार्ज दिया इक्वल अमाउंट में, तो मास के बारे में बात कर रहा है कि मास क्या हुआ होगा। फिर से समझो कि यहाँ पॉजिटिव और निगेटिव का सीन क्या होता है। अगर आपको पता होगा कि पॉजिटिव मतलब होता है कि डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, यहां से कुछ ना कुछ, यहां इसमें क्या है बताओ तो, डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कम हो गए तभी ना यहाँ पॉजिटिव चार्ज डोमिनेंट किया। और यहाँ पर क्या है, मोर इलेक्ट्रॉन, कह सकते हैं ये बात, यहाँ ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ गए। बात समझ में आया? तो आपको पता है कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है कितना होता है, 9.11 इंटू टेन रेशो माइनस में थर्टी वन किलोग्राम। अब सोच के देखो, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में, ये ऐसा नहीं बोलना है सर इलेक्ट्रॉन का मास ही नहीं होता है, जब <laughs> ये इस लेवल पर बात ही कर रहा है तो हमको यहाँ पर इस चीज को है ना यूज करना पड़ेगा। और इवन हम लोग अब इस लेवल पर हैं कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को जीरो नहीं लेंगे, zero point triple zero five five A M U इतना होता है। हम लोग, अ, रफ कैलकुलेशन करते वक्त जब वहाँ मोटा मोटा बात होता है तब हम इसको बोलते हैं हाँ ठीक है इतना जीरो जीरो ही मान लो ना चलेगा, ऐसा काम यहाँ नहीं करना है, ठीक है। मास होता है इलेक्ट्रॉन पे। अब सोच के देखो कहीं पर डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, कहीं मोर इलेक्ट्रॉन है, तो किसका वजन ज्यादा होगा, बी का ना, क्योंकि हुआ क्या कि सपोज करो कि बी में इलेक्ट्रॉन डाले गए है ना, तभी ना बी पे निगेटिव चार्ज आया, तो बी में डालेगा इलेक्ट्रॉन तो उसका वजन बढ़ेगा ना। मान लो कि अगर दसों इलेक्ट्रॉन इस पे डाल दिया तो टेन टाइम्स ऑफ इतना किलोग्राम तो उसका बढ़ गया ना वजन, मतलब ten times in ten into nine point one one into ten minus thirty one kilogram उसका वजन बढ़ाना, बात समझ में आया। और वहाँ से हमने इलेक्ट्रॉन निकाल लिया, तो सपोज करो दस ही इलेक्ट्रॉन निकाला, दस छोड़ो एक ही इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, तो उतना वजन तो कम तो कर दिए ना, तभी तो उसके उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया है। बात समझ में आया? तो कहानी ये हुआ कि मास ऑफ ए जो है, sorry mass of A decreases, I think decreases तो है नहीं, रिमेन इक्वल तो ये तो होगा ही नहीं, ए इंक्रीज ये भी नहीं होगा, बी डिक्रीज ये भी नहीं, डी, तो मास ऑफ बी इंक्रीजेस, ये हमारा करेक्ट आंसर दिख रहा है यहां पर। समझ में आ गया बात? तो बी का वजन बढ़ेगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन उस पर आया है, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं। In nature the electric charge of any system is always equal to, electric charge जो होता है, क्या बोले अब इसके बारे में, integral multiple of least amount of charge, क्या होता है, हाफ तो नहीं होता ना, हाफ इंटीजर, ऐसा क्यू नेट जो होता है किसी बॉडी पर क्या होता है, integral multiple of E, N क्या है, integer, sorry N belongs from integer, है ना। यानी कि अगर एक बॉडी पर चार्ज है तो वो हर समय ई या तो टू ई होगा या तो थ्री ई होगा, फोर ई होगा, है ना, इस तरह से करके ए टेन थाउजेंड ई होगा, है ना, टेन लाख ई होगा, टेन करोड़ ऐसा कह सकते हैं ई होगा। कभी भी हम ऐसा नहीं कर सकते थ्री बाय टू ई, है ना, ऐसा नहीं हो सकता, इंटीजर नहीं है क्योंकि थ्री बाय टू। और ऐसे भी अगर सोच के देखो, चार्ज अगर हम किसी बॉडी करना है, इंटीग्रल मल्टीपल को फील करना, अगर किसी बॉडी को चार्ज करना है तो कम से कम एक इलेक्ट्रॉन तो निकालवे करोगे तभी ना चार्ज होगा। आप आधा इलेक्ट्रॉन तो निकाल नहीं सकते किसी से, बोलेगा साढ़े पांच ई चार्ज है यानी फाइव पॉइंट, अ, या टू पॉइंट फाइव ई है, तो दो इलेक्ट्रॉन तो निकाले सर, आधा इलेक्ट्रॉन का क्या सीन होता है, आधा इलेक्ट्रॉन कभी थोड़ा निकलता है, बात समझ आया? तो जब भी निकलेगा तो वन टू थ्री फोर यानी इंटीजर में ही इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे या फिर उसमें इलेक्ट्रॉन डाले जाएंगे। समझ में आ गया बात? इसी को क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज बोलते हैं। This property is called quantization of charge, है ना। और किसने डिस्कवर किया था? मिलिकन ने। किसने किया था? मिलिकन ने, है ना, बाय ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। ये हमको पता होना चाहिए, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। सेम कहानी क्या है, हमको पता है Q equal to N E होता है एक फॉर्मूला, है ना। तो if charge on body is one nano coulomb, एक किसी बॉडी पर मान लो कि यही बॉडी है, इस पे कह रहे चार्ज कितना है, तो वन नैनो कूलम्ब का नेट चार्ज है। जब भी इस तरह से लिखा रहेगा एक बॉडी पर, देखो दो ही चीज हो सकता है, जब भी हमको Q equal to N E लगाना हो तो दो ही चीज है, एन नंबर है, ई का वैल्यू तुमको पता है, ई कितना होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू माइनस में नाइनटीन कूलम्ब, ई एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है। अब वो इसमें डालेंगे या तो निकालेंगे। अब कह रहे हैं कि उस पर इतना टोटल चार्ज है तो वो हर समय रहेगा Q, है ना। तो पूछ रहा है कि how many electrons are present on the body, how many मतलब नंबर पूछ रहा है, तो n इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q by E हो जाएगा। और Q दिया हुआ है ना, वन नैनो के लिए माइनस में नाइन यूज करेंगे, है ना, और E के लिए one point six into ten minus में नाइनटीन यूज करेंगे। इतना कूलम इतना कूलम, समझ में आया बात? तो यहां से क्या आ गया हमारे पास, देखो तो माइनस नाइन है ऊपर में, ये ऊपर जाएगा क्या, वन इंटू माइनस में नाइन प्लस में nineteen by one point six, point उड़ा देंगे तो ऊपर चला गया टेन, तो ऊपर कितना हो गया देखो तो ten by sixteen into ten raise to the power I think ten हो गया। और इसको अगर डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव तो आना ही चाहिए, है ना, into ten raise to power ten. अगर एक जीरो से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो six point two five into ten raise to power I think nine आ जाना चाहिए, जो बी से मैच कर रहा है। बात समझ में आया? तो यहां पर क्या निकाले हम, एकदम सिंपल कैलकुलेशन है, दो तीन चीज यूज करना है। एन का मतलब होता है यहां पर नैनो, एन का मतलब क्या होता है, N stands for nano, car वाला नैनो नहीं, <laughs> ये नैनो कार नहीं है जो खटारा टाटा वाली है वो नहीं है, ठीक है। अगर तुम लोग में किसी के पास नैनो है अनसब्सक्राइब मत कर देना, बुरा मत मानना है कभी नहीं, ठीक है। एन माइक्रो, इसको बोलते हैं माइक्रो, इसका मतलब टेन रेशो माइनस में नाइन होता है, इसका मतलब टेन माइनस में सिक्स होता है। मिली का हम बताए थे माइनस में थ्री होता है, सेंटी के लिए माइनस में टू होता है। जहां सेंटी दिखे सी फोर सेंटी, वहां पर बस सीधा सी हटाओ ये लाओ, है ना। वो डिवाइड हंड्रेड से डिवाइड हंड्रेड से मल्टीप्लाई वाला चक्कर से दूर हटो। अब सवाल बनाने हैं थोड़े ऐसे, चीजों को यूज करना है, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं। Charge on a body Q1 and it's, it is use to charge another body by induction. कह रहा है कि हाँ ये, ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, ये सवाल को थोड़ा ध्यान समझना, ठीक है। आ, इसके ऊपर हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो है, नेक्स्ट चैप्टर है, हम उस पर थोड़ा ज़्यादा अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी पूरे अच्छे समझ लो कि कहना क्या चाह रहे हैं यहाँ पर। आ, आ, जिन्होंने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी इंडक्शन वगैरह, पोलैरिटी ऑफ चार्ज या फिर डाइलेक्ट्रिक वाला सिस्टम, तो वो आपको उसको ज़्यादा समझ में आएगा। नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, अगला वीडियो आ ही रहा है, उसमें समझ में आ ही जाएगा, है ना। थोड़ा देख लो ध्यान से क्या क्या है। यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ से हमने प्लस चार्ज का एक प्लेट लगा के रखा है, है ना, एक बॉडी है, इस पर हमने प्लस चार्ज दिया हुआ है, यहाँ पर माइनस चार्ज दिया हुआ है, ठीक है। एकदम अच्छे से बात समझना है, ठीक है। और इसके बीच में हमने एक डायलेक्ट्रिक्स को, डायलेक्ट्रिक एक ऐसा मीडियम है जिसपे चार्ज, अ, थोड़े कम आएंगे ड्यू टू इंडक्शन, और अंदर में थोड़ा थोड़ा ELECTRIC FIIELD रहेगा बाहर के हवा स्पेस के वैक्यूम के, समझ रहे हो बात को, हाँ, रिलेटिव में। सपोज करते हैं इसमें प्लस में क्यू नॉट चार्ज है, तो यहाँ पर इंड्यूस कर जाएगा चार्ज, यहाँ पर माइनस में क्यू इंड्यूस आएगा, यहाँ पर प्लस में क्यू इंड्यूस आएगा, यहाँ पर माइनस में क्यू नॉट चार्ज है। क्यू नॉट मतलब नेट चार्ज जो हमने यहाँ पर इंसर्ट करा है। बात समझ में, इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट मान लेते हैं के है, जिन्होंने पढ़ा है बस उन, उनके लिए थोड़ा ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या आ जाता है, निगेटिव चार्जेस तो आ ही जाते हैं इधर की तरफ, ठीक है। कहना यह है कि इंड्यूस चार्ज, ठीक है, इंड्यूस जो चार्ज होता है, क्यू इंड्यूस जो बोलते हैं, बात समझ में आना चाहिए यहाँ से, जो क्यू इंड्यूस्ड है ये इसको बोलते हैं इंड्यूस्ड चार्ज ऑन डाइलेक्ट्रिक जो होता है, ये Q naught one minus one by K होता है, ठीक है, क्यू नॉट वन माइनस में वन बाय के होता है। और इसका मतलब ये है कि क्यू जो इंड्यूस होता है वो हर समय छोटा या बड़ा बराबर होगा, मतलब जितना चार्ज इसके सरफेस पर है वो तभी उतना बराबर होगा जबकि वो मेटालिक बॉडी होगा, अदरवाइज कोई दूसरा बॉडी है तो उस पर चार्ज उससे तो कम ही आएगा। इतना बात समझ में आया? ये फॉर्मूला याद भी रखना है कि, अ, ये हम लोग चैप्टर 2 में है, उसका क्वेश्चन यहाँ पर डाल दिया गया है, मेरा नहीं है उसका, ठीक है। Charge on a body Q one, पहला वाले पे जो यहाँ पर क्यू नॉट है बेसिकली इसने यहाँ पर क्यू वन यूज किया है। और charge on a second body is found to be Q two, जो क्यू इंड्यूस है बेसिकली वो क्यू टू है। समझ में आ गया बात? यानी कि क्यू इंड्यूस बेसिकली क्या है, क्यू टू है, lesser than equal to Q one है। साफ साफ दिख रहा है क्या कि अगर हम ये कह दें कि Q one by Q two निकालते हैं, है ना, तो इधर से Q one by Q two divide कर देते हैं, तो क्या दिख रहा है कि Q one by Q two बड़ा है क्यू, है ना। ऐसे भी समझ लो क्यू वन तो ज्यादा ही होगा, ये हर समय हमेशा ज्यादा होगा, समझ रहे हो बात को? तो अगर ये ज्यादा होगा, डिनोमिनेटर कम है, ये कम ये ज्यादा, इसका मतलब क्या, ज्यादा बाय कम ग्रेटर देन वन। समझ गए बात को ना, इतना इतना तो रेशियो आता ही होगा, है ना। तो ये वाला सीन आ गया यहाँ से, Q one by Q two, इसीलिए यहाँ पर ज्यादा है। आई होप ये पूरा प्रोसेस समझ में आया होगा, नहीं आया होगा तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग आगे अगला जो टॉपिक है उसमें भी इस सवाल को हम कोशिश करेंगे ऐड कर लेंगे, है ना। अगर समझ में नहीं आया होगा तो इसके लिए कमेंट कर देना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। ओह क्या बोले इस सवाल को, कह रहा है कि दो चार्ज है, दोनों के बीच में जो मान लेते हैं यहाँ पर एक Q1 चार्ज है, दूसरा चार्ज Q2 है, और दोनों के बीच का डिस्टेंस R है। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, one upon four pi epsilon zero epsilon R Q one Q two upon R square, ये होता है। तो साफ साफ दिख रहा है, बाकी सब चीज तो यहाँ से यहाँ तक कांस्टेंट ही दिख रहा है हमको, है ना। ये जो पूरा हिस्सा है ये तो पूरा हिस्सा कांस्टेंट के ही बारे में बात कर रहा है, क्योंकि हमको फोर्स और आर के बारे में बात करना है। तो साफ साफ दिख रहा है यहाँ से कि जो फोर्स है ये inversely proportional to R square है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर आर जीरो की तरफ टेंड करेगा तो फोर्स इन्फिनिटी की तरफ टेंड जाएगा, और अगर आर इन्फिनिटी की तरफ हो जाएगा तो फोर्स जीरो की तरफ जाएगा। मतलब समझ रहे हो, दो चार्ज को खूब से हटा देंगे तो खूब तगड़ा वाला फोर्स लगेगा, दोनों चार्ज को खूब दूर कर देंगे तो फोर्स जीरो। बात समझा? ये सिर्फ और सिर्फ सी में ही दिख रहा है, है ना, कि अगर हमारा आर बहुत ही ज्यादा जा रहा है तो फोर्स हमारा देखो जीरो की तरफ टेंड कर रहा है, अगर आर इन्फिनिटी की तरफ गया तो, और अगर आर जीरो की तरफ जा रहा है तो फोर्स हमारा देखो इन्फिनिटी की तरफ भाग रहा है, है ना। तो सिर्फ सी ही करेक्ट आंसर है। और ऐसे पता होना चाहिए कि one by R square graph ऐसा ही होता है, है ना। बाकी तो ए बी सी तो कोई सेंस ही नहीं बनता उसे पे डिस्कस करने का, है ना। अब आगे बढ़ते हैं। एब्सोल्यूट इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी पता है ना क्या होता है, एप्सिलॉन जीरो, इसका वैल्यू कितना होता है, eight point eight five into ten raise to the power minus में nineteen coulomb square per newton metre square. देखो कुछ है बचा हुआ, coulomb square per newton metre square, that's it, ठीक है। कैसे आया ये निकालना है तो देखो ध्यान से, एक दो चीजें हम यूज कर सकते हैं यहाँ से कि F इक्वल टू हमको पता है कि one upon four pi epsilon zero epsilon R Q one Q two by R square होता है। हमको एप्सिलॉन जीरो वैल्यू निकालना है तो एप्सिलॉन जीरो इधर भेज देते हैं और एफ को नीचे लिख लेते हैं, तो one by four pi epsilon R Q one Q two by F R square, यानी एप्सिलॉन को यहाँ पर एप्सिलॉन जीरो को यहाँ भेज दिए। अब सबका यूनिट लिख लेते हैं। तो देखो तो क्यू वन के लिए क्या यूज करेंगे हम लोग, क्यू वन के लिए कूलम्ब, फिर से इसके लिए भी कूलम्ब, ये तो इसका ये, ये यहाँ से यहाँ तक डायमेंशन लेस है ना, सबका ड्राइविंग लाइसेंस बना हुआ है, डीएल मतलब ड्राइविंग लाइसेंस, सॉरी डायमेंशन लेस, और एफ के लिए न्यूटन, ये है मीटर स्क्वायर। साफ दिखा ऊपर में coulomb square per newton metre square, है ना, इसी को लिखेंगे coulomb square per newton metre square. आगे समझ में, दैट्स इट।
समझ आया बात? उसी तरह से अगर, अगर इसी में एक, एक सवाल ये आ सकता है कि बताओ कि फोर्स का वैल्यू हमको दिया हुआ है K Q one Q two by R square. Most of people जो तुम लोग बना रहे होगे तो कुछ इसी तरह से यूज कर रहे होगे। तो के का डायमेंशन पूछ लेगा, तो के के लिए क्या करेंगे, Q one Q two by F R square. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, कुलम कुलम है ना, और फोर्स के लिए न्यूटन और मीटर स्क्वायर, तो क्या आ गया कुलम स्क्वायर पर न्यूटन। क्या लिख दीजिए, गलती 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 गलती, sit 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 sit, sorry sorry, K का वैल्यू क्या हो जाएगा, एफ आर स्क्वायर ना by Q one Q two है ना, तो sorry Q one Q two, हट गलती कर रहे हैं, हाँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। एफ के लिए क्या लिखेंगे, newton metre square per coulomb into coulomb, यानी कि newton metre square per coulomb square. आगे समझ में ये चीज हमारे पास आंसर आ गया। तो अगर के का वैल्यू पूछ लेगा, मोस्ट ऑफ द पीपल जो न्यूमेरिकल सेंट्रिक होते हैं बच्चे, उनके लिए के ज़्यादा यूजफुल होता है। हमारे लिए बोर्ड के लिए हम लोग कंप्लीट फॉर्मूले पर डिस्कस कर रहे थे। चलो स्टार्ट करते हैं अब आगे। The force of interaction between two charges Q1 and Q2, दो चार्ज दिया हुआ है, वो 12 न्यूटन दिया हुआ है, दो चार्ज के बीच में का जो वैल्यू है वो हम, हमको दिया हुआ है 12 न्यूटन। अगर, अ, चार्ज को हमने माइनस टू माइक्रोकुलम ऐड कर दिए हैं दोनों में ही, तो कह रहा है दोनों में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, ये सवाल है हमारा, ठीक है। तो कहना क्या चाह रहे हैं यहाँ पर समझना कि सपोज कर लेते हैं पहला कंडीशन है, यहाँ पर है 6 माइक्रोकुलम है, है ना, ये देखो ध्यान से अच्छे से लिखना है ये सबको। और सेकंड में दिख रहा है कि 2 माइक्रोकुलम है, दोनों के बीच का डिस्टेंस हमको दिया नहीं तो हम डी ही मान लेते हैं। तो फोर्स का वैल्यू है कितना यहाँ पर, Q1, क्या होता है formula, K Q one Q two by R square, है ना, ये कूलम लॉ है ना, कूलम्स लॉ क्या था ना ये वाला बात कि अगर हमारे पास Q1 चार्ज है Q2 चार्ज है और दोनों के बीच का डिस्टेंस आर है तो फोर्स इतना होता है। तो ये फोर्स के जगह पे माइनस सॉरी ये 9 हो जाएगा और क्या हम भी लिख रहे हैं, ठीक है, सिट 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 सिट, हाँ तो इतना हो गया। इनटू क्यू वन कितना दिख रहा है, 6 माइक्रोकुलम, इसलिए माइक्रो को साथ में लिखेंगे। अभी हम पीछे बताए तो माइक्रो के लिए माइनस में 6 यूज करते हैं। सेकंड का दिख रहा है 2 माइक्रोकुलम, माइनस में 6 बाय डिस्टेंस के लिए डी का स्क्वायर। आगे बात समझ में, ये पहला कंडीशन है। सेकंड में क्या कह रहा है कि दोनों में ही हमने माइनस टू माइक्रोकुलम ऐड कर दिया, तो ये था इनिशियली, ये था इनिशियली। फाइनली क्या हो चुका है, फाइनली ये हो चुका है कि अगर सिक्स में से माइनस टू ऐड कर देंगे तो फोर हो जाएगा क्या? बात समझ में आया कि सिक्स वाले में सिक्स माइक्रोकूलम में से टू माइक्रोकूलम हमने ऐड कर दिया और इसमें टू माइक्रोकूलम वाले में से भी टू माइक्रोकूलम ऐड कर दिया। बात समझ आया? तो सीन क्या हो जाएगा इसका तो और इसका, इसका चार्ज ही जीरो हो जाएगा क्या जी, और इसका चार्ज क्या हो जाएगा, फोर माइक्रोकूलम हो जाएगा। तो यानी कि अब जो फोर्स लगेगा तो जीरो चार्ज पे कोई थोड़ा ना फोर्स लगेगा, तो इस कंडीशन में फोर्स होएगा हमारा जीरो। तो I think B is correct answer. हम इतना करके इसलिए दिखाए कि अगर दो चार्ज दिया रहता तो हम कैसे फोर्स भी निकालते वो भी समझ में आ जाना चाहिए। जो आगे भी एक सवाल है, बात समझ में आ गई, चार्ज ही जीरो हो गया। अब चार्ज कैसे जीरो हो, बोलोगे सर ऐड कर रहा था, आप ऐड नहीं किए, ऐड ही किए हैं, कैसे ऐड किए देखो ध्यान से, ऐसे करके सिक्स माइक्रोकूलम्ब है ना, एक प्लस करके माइनस कर दिया है ना, समझ रहे हो, तो प्लस माइनस माइनस होता है ना, तो वो हमने यूज किया, नहीं समझ में आया। देखो सिक्स माइक्रोकूलम्ब प्लस माइनस में टू माइक्रोकूलम्ब कितना हो गया यहाँ से फोर माइक्रोकूलम्ब, और उससे टू माइक्रोकूलम्ब प्लस माइनस में टू माइक्रोकूलम्ब तो कितना हो गया जीरो माइक्रोकूलम्ब। अभी आ गया बात समझ में, तो दोनों चार्ज नहीं है तो क्या को फोर्स लगेगा। अब आगे बढ़ते हैं, इस सवाल को देख लो ध्यान से अच्छे से, और इसके दो तीन हम सवाल को और आगे भी एक्सटेंड करेंगे, इसलिए ध्यान समझना। कहना यहाँ पर यह चाह रहा है कि a charge Q is placed at the centre of line joining the two charges Q and Q, ठीक है। कहना क्या चाह रहे हैं यहाँ पर कि दो चार्ज है, सपोज करो ये है Q और ये है Q, ठीक है। स्मॉल q हम नहीं लेना चाहते, चलो हम कैपिटल जो दिया है बुक में हम वही यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कैपिटल Q यूज किया, इसने कैपिटल Q यूज किया, दोनों के बीच का डिस्टेंस है कुछ d। और सोच के देखो कि कहाँ पर न्यूट्रल पॉइंट होगा, बीच में ही होगा, है ना। और कह रहा है कि एक Q चार्ज को इसने इंट्रोड्यूस किया है उस न्यूट्रल पॉइंट पर। सबसे पहले इस तरह के सवाल को बनाने के लिए सबसे पहले जो तीसरा चार्ज करके बोलेगा कि इक्विलिब्रियम में लाने के लिए, समझ लो पहले एक सवाल क्या हो सकता है। दो चार्ज दे दिया, क्या कि तीसरा चार्ज कहाँ रखें कि सिस्टम हमारा इक्विलिब्रियम में आ जाए, और तीसरा चार्ज का वैल्यू बता दो, है ना। तो सेम सवाल यही है। तो तीसरा चार्ज वहाँ रखेंगे जहाँ पर कि ELECTRIC FIIELD जीरो हो। समझ में आया बात? जो तीसरा चार्ज हो वो वहाँ रखेंगे जहाँ पर कि ELECTRIC FIIELD जीरो हो। क्यों ऐसा करेंगे? क्योंकि वही वो वैसा जगह है जहाँ पर कि उस दोनों चार्ज के वजह से नेट फोर्स जीरो आ जाएगा। लेकिन ये अकेला, सपोज करो कि दोनों चार्ज है, ये ऐसे करके दो चार्ज है और दोनों पॉजिटिव है, तो क्या चाह रहा होगा, दूर हट जाओ, एकदम दूर हटो। लेकिन हम चाहते हैं कि बीच में कोई हल्क टाइप का बंदा को पकड़ा दिए, बोले कहाँ भाग रहे हो, ऐसे आ जाओ, बात समझ आया? ये सीन होना है। तो यानी कि क्यू एक ऐसा चार्ज हम रखना चाहते हैं जो कि दोनों को दूर जाने से रोके, यानी कि उसको भी ना भागने दे, खुद पे तो फोर्स नहीं लग रहा है दोनों की वजह से, लेकिन ये दूसरे को भी ना भागने दे, ये सीन बनाना है हमको यहाँ पर। बात समझ में आया? तो इसलिए हमने यहाँ पर एक क्यू चार्ज रखा बीचों बीच, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डी बाय टू।
अब सोच के देखो क्या होना चाहिए, डी बाई टू। अगर हम नाम दे दें इसका कुछ, इसका नाम ए कर दें, इसका वैल्यू बी कर दें, इसको हम सी कह देते हैं, ठीक है। तो इसके कारण ए पर अगर सोचें तो ए के बारे में सोचना है, ए को नहीं भगाना है, सी तो ऑलरेडी कभी नहीं भागेगा, क्योंकि ए जितना सी पर फोर्स लगाया उतना ही बी भी सी पर फोर्स लगाया, मामला खत्म। हमको देखना है कि ए ना भागे, ए नहीं भागे उसके लिए क्या करेंगे, तो पहले तो ये सोच को देखो कि बी ऑलरेडी क्या कर रहा है, ए को इधर धकेल रहा है कि नहीं धकेल रहा। बी याद करो शुरुआत में क्या कर रहा था, ये दोनों चार्ज से भाग रहा था, तो ये ए है, इसको बी तो पुश कर ही रहा है ना तुम उधर जाओ, तो सी क्या कर रहा होगा, खींच रहा होगा, तो सी को होना चाहिए निगेटिव की नहीं होना चाहिए, अगर अट्रैक्ट करेगा तो इसको तो निगेटिव होना चाहिए ना, बात समझा। बी ए को जो इधर वाला है सबसे, क्या बोले तुम्हारे लिए जो भी है राइट है ना, राइट मोस्ट साइड में, तो ये वाला चार्ज उसको तो पुश कर ही रहेगी तुम उधर भाग जाओ, तो सी को उसको खींचने के लिए निगेटिव होना पड़ेगा, बात समझा। तो यहां पर हम ऐसे सोच सकते हैं कि force on A due to B तो इधर की तरफ लग रहा है और सी इसको खींच रहा है, तो force on A due to C इधर की तरफ होगा। इसका मतलब अगर ऐसा हो जाए कि F on A due to B equal to F on A due to C दोनों बराबर हो जाए, तभी इस पे नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, है ना। Then only we can say F net on A equal to zero. बात समझ में आया? ये सीन आ जाएगा। अगर ये बात हमको समझ में आ गया, इतना बात तो समझ में आ गया है अगर, तो हम एक बात कह सकते हैं कि ए पर कितना फोर्स लग रहा होगा। तो लिखते हैं ए पर कैसे फोर्स लग रहा है, देखो तो टिक टिक टिक, के पहला चार्ज क्या है क्यू, दूसरा चार्ज कितना है क्यू, अब बाय डिस्टेंस कितना दोनों बीच का डिस्टेंस डी का स्क्वायर। देखो ए पर बी के वजह से कितना फोर्स लगा, तो पहला चार्ज क्यू, दूसरा चार्ज है क्यू, दोनों का डिस्टेंस डी का स्क्वायर। ए सी पर बताओ के क्यू स्मॉल चार्ज क्यू, और ये तो निगेटिव होना चाहिए ना, इसलिए यहाँ पर माइनस लिख लेते हैं। निगेटिव क्यों हो गया, बात समझ में आया? लॉजिकली लॉजिक लगाओ थोड़ा सा, है ना, तो डी बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो के क्यू के क्यू कट गया, स्मॉल क्यू तो पूछ रहा था, तो यहां से क्या हो जाएगा देखो तो क्यू अपॉन डी का square equal to Q D square, और नीचे का टू ऊपर चला गया फोर, समझ में आया? डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कट गया, तो स्मॉल क्यू का वैल्यू क्या हो गया, कैपिटल क्यू बाय फोर, निगेटिव में हो जाएगा आंसर। तो आई थिंक माइनस में Q by four is the correct answer. बात समझ में आया? नहीं समझ में आया तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसी में आ, हम थोड़ा ऐड कर रहे हैं क्वेश्चन को कि सपोज कर लो मेरे पास दो चार्ज दे दिया है ऐसे करके, ठीक है, एक दे दिया है क्यू, दूसरा दे दिया है प्लस में फोर क्यू चार्ज दे दिया है। अब कह रहे हैं कि बताओ कि कहां पर तीसरा चार्ज रखें और वो कौन सा चार्ज रखें जिससे कि सिस्टम हमारा इक्विलिब्रियम में आ जाए। ठीक है, ये सवाल है हमारे पास, इसको हम ए और बी कर दे रहे हैं। बात समझ में आया कि नहीं आया? इस तरह के सवाल को हम कैसे डील करेंगे? तो पहले वो प्लेस ढूंढेंगे कहां पर हमारा ELECTRIC FIIELD जीरो होगा, कहां पर, है ना। सबसे पहले इसमें स्टेप नंबर वन में यूज करेंगे क्या, बताओ, find place where E net equal to zero, जहां पर ELECTRIC FIIELD जीरो है। आ, इसका तुम लोगों को क्या पूछ सकता है, बस यही सवाल ही पूछ सकता है कहां पर ELECTRIC FIIELD जीरो है। तो एकदम छोटा मोटा सा मोटा बात दिमाग में बैठा लो कि हर समय छोटे वाले चार्ज के तरफ ELECTRIC FIIELD जीरो होगा। कहाँ, कितना होगा, कहां पर, छोटे वाले चार्ज, छोटा वाला चार्ज देखो तो फोर क्यू और क्यू में छोटा वाला चार्ज क्यू है, तो इसके तरफ ही, और दोनों अगर सेम चार्ज है तो बीच में, और अगर अपोजिट चार्ज है तो छोटे वाले चार्ज की तरफ बाहर। सुनना पड़ा, अगर दोनों सिमिलर चार्ज यानी कि प्लस प्लस है तब भी बीच में, माइनस माइनस है तब भी बीच में, प्लस माइनस हो गया तो छोटे वाले चार्ज की तरफ बाहर, ठीक है, प्लस माइनस हुआ तो छोटे वाले चार्ज की तरफ बाहर, बस छोटा मतलब मैग्नीट्यूड में देखना है, ये नहीं कि सर निगेटिव वाला छोटा होता है ज्यादा, वैसे नहीं सोचना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो चलो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। तो कहां पर होगा, दोनों सेम तरह का चार्ज है तो हम कह देते हैं यहीं पर कहीं ना कहीं, आ, प्लेस हुआ होगा जहां पर ELECTRIC FIIELD जीरो होगा, हम इसको सी कह देते हैं। ये डिस्टेंस एज्यूम कर लेते हैं एक्स है, अब बीच में तो नहीं होगा, है ना, इसको डिस्टेंस भी डी कह दे रहे हैं। तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा, डी माइनस में एक्स हो जाएगा क्या? अरे अगर पूरा डिस्टेंस डी है और ये एक्स है तो डी माइनस में एक्स तो होगा ही। हमको क्या निकालना है कि आ, पहले net ELECTRIC FIIELD at C zero है ना, तो हमको निकालना है E net out at C, है ना, कहाँ पे निकालना है, सी पर जीरो होगा। अगर ये सी पर जीरो आ रहा है तो ELECTRIC FIIELD due to A भी और ELECTRIC FIIELD due to B दोनों जीरो होगा। इसका मतलब है ELECTRIC FIIELD of A is equal to ELECTRIC FIIELD at B. नहीं समझ में आया? जितना ELECTRIC FIIELD ए का होगा उतना ही बी का ELECTRIC FIIELD होगा। ELECTRIC FIIELD का फॉर्मूला पता है ना, के Q by R square, वही यूज कर लेते हैं यहाँ से। के ए के लिए क्यू बाय डिस्टेंस कितना, एक्स का स्क्वायर, और उसका के फोर क्यू बाय डिस्टेंस कितना, डी माइनस में एक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ से के क्यू के क्यू कट गया तो बच गया हमारे पास, आ, डी माइनस में एक्स का whole square equal to four x का स्क्वायर। इतना बात एकदम अच्छे से समझ में आ गया। अगर इतना बात समझ में आ गया तो क्या करेंगे, स्क्वायर रूट, यानी कि स्क्वायर खोल देना इसको, बस हो गया कमाल, है ना। तो एकदम रूट कर देना तुरंत, यहाँ से टू एक्स आ जाएगा। तो हमारे पास डी का वैल्यू कितना हो गया, थ्री एक्स, तो एक्स का वैल्यू कितना हो गया, डी बाय थ्री, यानी कि यही वो पोजीशन है, बता देना डी बाय थ्री, सोच के देखो, है ना, छोटे वाले चार्ज की तरफ, ये बात याद रखना है, ठीक है। तो लॉजिकली भी सोचना है। फिर सुनो कहां पर चार्ज होगा, दो अगर सिमिलर चार्ज होगा तो बीच में, अपोजिट चार्ज होगा तो बाहर, किसके बाहर, तो छोटे वाले चार्ज के बाहर, हर समय छोटे वाले चार्ज की तरफ ही होगा, ठीक है। ये था स्टेप नंबर वन। अब स्टेप नंबर टू पे बात करते हैं। Find charge Q such that F net on A equal to zero, ऐसे सोचना है, ए पर कोई फोर्स ना लगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसके लिए। तो क्या करेंगे, हमारे पास यही ए है और यही बी है, है ना, दोनों के बीच का डिस्टेंस हमको पता है कि डी है, और ए का वैल्यू कितना है यहाँ पर, क्यू है, है ना। तो हमको कहाँ पर रखना है एक चार्ज, कैपिटल क्यू यहाँ पर रखना है। अब सोच के देखो क्या क्या हो रहा होगा। तो हो क्या रहा होगा कि बी बोल रहा होगा कि ए को कि तुम उधर भागो, तो force on A due to B तो इधर ही लग रहा होगा। अब क्यू को निगेटिव होना पड़ेगा तभी ना इसको खींचेगा नीचे की तरफ। तो हम इसको अगर सी पॉइंट कर रहे हैं तो F on A due to C हो जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या बोलेंगे, एफ ए बी और एफ ए सी के बराबर होगा। तो सिमिलर कंडीशन है, क्योंकि बी पर जो चार्ज है, बी पर तो प्लस में फोर क्यू है ना, और इस पर तो क्यू है और यहाँ पर क्यू है। तो जो फोर्स बी, बी बोल रहा होगा ए को तुम उधर भागो, अब क्यू जो होगा वो खींच रहा होगा ऐसे करके। दोनों समझ में आ गया बात, जो पहले का लॉजिक था वही अभी भी लगा रहे हैं। तो ए पर बी अगर फोर्स कितना होगा, तो सर के पहला चार्ज ए का क्यू, दूसरा चार्ज बी का फोर क्यू, अब बाय दोनों के बीच का डिस्टेंस है डी का स्क्वायर। ए सी पर क्या सीन होगा, के इसका चार्ज क्यू, इसका चार्ज क्यू, अब बाय डिस्टेंस है डी बाय थ्री का होल स्क्वायर। के क्यू से के क्यू कट गया, समझ में आ गया ना बात। यहाँ से डी स्क्वायर से डी स्क्वायर खत्म हो जाएगा, तो हमारे पास जो क्यू का वैल्यू आ रहा है, है ना, देख लो क्यू का क्या वैल्यू आ रहा है, क्या हम सीधा सीधा लिख दें क्या, यहाँ से देखो तो डी स्क्वायर कट गया ना, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर भी कट ही गया, डी स्क्वायर जाएगा नाइन ऊपर जाएगा, यहाँ से फोर क्यू अपॉन नाइन हो जाएगा माइनस में। बात समझ में आया इस कंडीशन में। आगे बढ़ते हैं इसी में, अगर हमको इस तरह का सवाल दे दिया, यहाँ पर क्यू दे दिया, यहाँ पर माइनस में फोर क्यू दे दिया है, अपोजिट भी हो सकता है। और इस कंडीशन, इस सवाल को अगर हम डी डिस्टेंस पर बात कर रहे हैं तो क्या हो सकता है, इसको हम ए कह दिए, इसको हम बी कह दे रहे हैं। कहाँ होगा इस बार, दोनों अपोजिट चार्ज है, तो छोटे वाले चार्ज के तरफ बाहर, छोटे वाले चार्ज की तरफ बाहर सी पॉइंट होगा। यहीं पर हम कह सकते हैं कि ELECTRIC FIIELD जीरो होगा, है ना। तो ELECTRIC FIIELD at C zero करवा देते हैं। तो ELECTRIC FIIELD सी कौन बनाएगा, ए भी बनाएगा और बी भी बनाएगा, दोनों को जीरो होना पड़ेगा। बात समझ में आया कि नहीं आया? छोटे वाले चार्ज की तरफ बाहर, है ना, तो ये डिस्टेंस एज्यूम कर लेते हैं एक्स होगा, है ना। ये क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया उसी सीरीज में। तो पहले हम ई ए बी निकाल लेते हैं ना। ई ए क्या होगा, के क्यू बाय एक्स का स्क्वायर, और इसे के four Q by D plus X का होल स्क्वायर। यहां से के क्यू से के क्यू खत्म हो गया, तो क्या बचेगा, डी प्लस में एक्स का whole square equal to four X का स्क्वायर। तो यहां से आ गया डी प्लस में x equal to two X. क्या किए, स्क्वायर रूट कर दिए, खोल नहीं दिए इसको, ठीक है। तो डी इक्वल टू आ गया यहां से एक्स, एक्स का वैल्यू कितना आ गया डी, यानी कितना डिस्टेंस इधर की तरफ ELECTRIC FIIELD जीरो आ रहा है डी डिस्टेंस पर। और ये था हमारा स्टेप नंबर वन, कहां पर ELECTRIC FIIELD जीरो है, देखो भाई डी डिस्टेंस पर जीरो है ELECTRIC FIIELD, है ना। और इसके बाद हमारा बनेगा स्टेप नंबर टू।
तो क्या निकालेंगे, force on A equal to zero, ये चीज चेक करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, ये एज्यूम कर लेते हैं ए है, यहाँ पर बी है, यहाँ पर सी चार्ज है। यहाँ पर हम क्या करें, थोड़ा ध्यान से देखना, ए पर चार्ज कितना था क्यू, यहाँ पर कितना है माइनस में फोर क्यू, और यहाँ पर हम रख देते हैं क्यू, है ना, हमको नहीं पता है क्या है वैल्यू, वही तो निकालना है। अब ए का सीन सोचो क्या होगा, तो बी वाला बुला रहा होगा इसको, बी वाला ए को अपनी तरफ बुला रहा होगा, तो force on A due to B, तो ये निगेटिव और प्लस वाले को बुला रहा होगा, खींच रहा होगा, तो वो सी जो है यहाँ पर वो क्या कर रहा होगा, तुम उधर नहीं जाओ तुम इधर आओ, यानी कि अगेन इसको कैसा होना पड़ेगा, निगेटिव होना पड़ेगा, तभी नहीं इसको खींचेगा इधर। तो F on A due to C, ठीक है, बस इतना ही। तो क्या करेंगे, F on A due to B equal to F on A due to C कर देते हैं। ए बी का सीन क्या होगा, ये डिस्टेंस हमको पता है कि डी है और ये भी डिस्टेंस ऑलरेडी पता है कि डी है, तो ए बी का सीन क्या होगा, के क्यू, यहाँ से फोर क्यू बाय डी का स्क्वायर, यहाँ से के क्यू, दूसरा चार्ज क्यू बाय डी का स्क्वायर, ये तो कट गया जी, ये तो हद इजी सवाल हो गया है ना। तो क्यू का वैल्यू हो गया माइनस में फोर क्यू। अब बोलोगे माइनस कैसे आ रहा है, तो सोच करके दिमाग लगा करके हमने, है ना, तो ये आ गया आंसर। बात समझ में आया? कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा कॉपी करो मेरे साथ, है ना, अच्छे से। इस वाले में क्या कर रहा है, two point charges A and B having charges Q and minus Q respectively, है ना। दो पॉइंट चार्ज है हमारे पास, एक है प्लस क्यू और दूसरा चार्ज है minus Q. At placed at certain distance, दोनों के बीच में डिस्टेंस डी है, तो ऑब्वियसली फोर्स कितना हो रहा होगा बता तो K Q Q by distance D का स्क्वायर, सिंपल है ना। क्वेश्चन नंबर वन। अब क्या कह रहा है इस सवाल में, are placed and force acting between them is F, जो हमने यहां पर यूज कर लिया। If 20% of charge A is transferred, है ना, 20% of charge A is transferred to B, ये है हमारा ए और ये है बी। समझना बात को, ए का 20% चार्ज को हमने बी में ट्रांसफर कर दिया, यानी ए से हमने 20% चार्ज निकाला और उसमें ट्रांसफर कर दिया। बात समझ में? तो सीन क्या होगा, आप सोच के ए का 20% मतलब क्या हो गया ना, तो चार्ज क्यू है ना of A is equal to क्या होगा, क्यू का twenty, twenty five percent, sorry twenty five percent मतलब क्यू बाय फोर होगा क्या। तो बेसिकली अब ए पर चार्ज कितना होगा सोच के देखो, तो क्यू में से हमने इतना चार्ज निकाल लिया तो क्यू बाय फोर, क्यू में से क्यू बाय फोर निकाल लिया, और बी पे चार्ज कितना होगा, माइनस क्यू में यही क्यू बाय फोर को हमने जोड़ दिया तो प्लस में क्यू बाय फोर हो जाएगा क्या। इतना बात समझा कि नहीं? ए से निकाल करके बी में ट्रांसफर कर दिया, तो ए से बी में कितना ट्रांसफर हुआ, क्यू बाय फोर चार्ज का ट्रांसफर हुआ। यहां से हमने कितना ट्रांसफर किया, इधर से इधर की तरफ Q by four charge transfer कर दिया, दैट्स अ ट्रांसफर्ड।
चार्ज। बात समझ आएगी नहीं आया? तो क्यू बाई फोर इधर, तो एक को घटाएंगे दूसरे को बढ़ा देंगे, बस इतना ही कहानी है। बात समझ आया नहीं आया? ए से चार्ज निकाले बी में ट्रांसफर कर देते, ए का चार्ज घट गया क्यू बाई फोर से, तो इधर बढ़ गया होगा, है ना। तो चलो देखते हैं कहानी क्या है। अब तो ए का चार्ज कितना है और बी का चार्ज कितना है। देखो तो फोर में से वन चला गया, यानी थ्री क्यू बाई फोर हो गया क्या इसका, और इसे कितना हो जाएगा, फोर में से वन चला गया, यहाँ पर भी देखो फोर में से वन ही चला गया, तो माइनस में थ्री क्यू बाई फोर हो गया, है ना। तो अब जो नया फोर्स लग रहा होगा वो कितना होगा, के three Q by four into minus में three Q by four, minus लिखना नहीं होता है वैसे, डिस्टेंस डी का स्क्वायर। तो आई थिंक नाइन के क्यू का स्क्वायर बाय सिक्सटीन डी का स्क्वायर। और ये चीज़ तो देखो ध्यान से पहचानो तो यही है क्या, है ना। तो basically nine F by sixteen हो गया। तो then force between charges become a, समझ में आया बात, मजा आया? आगे बढ़ते हैं, ये हम झटका डाल देते हैं, ओके, हम सोचे कि उतना में बन जाएगा। <laughs> आगे बढ़ते हैं। कह रहा है two particle of equal mass m and charge q are placed at certain distance 16 centimetre, है ना। दो चार्ज है हमारे पास, एक चार्ज है क्यू और equal mass and charges Q भी है, इसका वजन भी एम डाल दिया गया है, इस पर भी एम डाल दिया गया है। They do not experience any force. और वजन के बारे में बात कर रहा है, क्या सीन हो सकता है यहाँ पर? और ऑप्शन देख करके दिख रहा है कैपिटल जी, है ना, बड़ा सा जी निकाले हुए बैठा हुआ है। बात समझ आया नहीं आया? ग्रेविटेशन वाला कुछ हो रहा है क्या थ्योरी यहाँ पर? सोच के देखो कि ये दोनों प्लस प्लस है, तो ये बोल रहा होगा तुम इधर भागो, इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला है ना, एफ इलेक्ट्रिक कह सकते हैं इसको। और मास क्या करता है, दूसरे को खींचता है, तो एफ ग्रेविटेशनल हो सकता है। क्या दोनों ही बराबर अगर कर दे मेरा काम बन जाएगा क्या? कह रहे हैं कि नो नेट फोर्स है ना, कोई भी फोर्स नहीं एक्सपीरियंस कर रहा है। तो इसका मतलब यही कि जितना इलेक्ट्रिक फोर्स है वो हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स के बराबर है क्या? इलेक्ट्रिक फोर्स क्या होता है, के Q, Q by distance D का स्क्वायर। और ग्रेविटेशनल फोर्स याद है, G M one M two by R square, R दोनों के बीच डिस्टेंस कितना, डी है, तो डी का स्क्वायर। बात समझ में आ गई है? तो डी से डी खत्म, तो यहाँ से क्या होगा, के क्यू का स्क्वायर बराबर जी, मास दोनों का सेम है, एम का स्क्वायर। कह रहा है क्यू बाई एम का वैल्यू बताओ, तो क्यू का स्क्वायर बाई एम का square equal to G by K. अच्छा के को क्या लिख सकते हैं, one by four pi epsilon zero, और यहाँ से क्यू बाई एम हो गया, रूट कर दें इधर क्या, तो क्यू बाई एम का वैल्यू क्या हो गया, देखो तो root over four pi epsilon zero into G.
बस में यहाँ पर दो चार्ज है, दोनों रिपेल कर रहा होगा, आप उसके कारण कोई फोर्स ही नहीं लग रहा, तो ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया क्या यहाँ पर रोकने के लिए? अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, ओके आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Two point charges placed at a certain distance r in air exert a force F on each other. दो चार्जेस हैं, है ना, दोनों के बीच में दोनों का जो चार्ज है मान लेते हैं क्यू है, दूसरा भी चार्ज क्यू है, दोनों के बीच डिस्टेंस आर है, और फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है यहाँ से K Q Q by distance R का स्क्वायर, ये क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। Then the distance r dash at which these charges will exert the same force in the medium dielectric constant K is given by, यहाँ पर डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के को एप्सिलॉन आर की तरह समझना है ना, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो के है ये बेसिकली क्या है, एप्सिलॉन आर है। बात समझ में आया? तो कह रहा है कि दोनों पे सेम फोर्स लगे। अब क्या सीन है यहाँ पर, दोनों के डिस्टेंस आर डैश पर रख दिए हैं, है ना, अब वो सेम डिस्टेंस पर नहीं रखे हैं, ये चार्ज अभी भी क्यू ही है, लेकिन अब दोनों के बीच में हम क्या कर दिए, मीडियम भर दिए हैं। दोनों के बीच में क्या कर दिए हम, यहाँ पर हम एक मीडियम भर दिए हैं, है ना, यहाँ पर एक मीडियम फिल कर दिए। समझ गए बात को, जिसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट यहाँ पर के है, कितना है, के है। तो अब क्या लग रहा होगा, जो एफ इन मीडियम क्या होगा, तो मीडियम के साथ में यूज करेंगे तो वन बाय, अच्छा इसको अच्छे से लिख लें क्या, के की जगह पे one by four pi epsilon zero Q का स्क्वायर बाय आर का स्क्वायर, इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पर क्या होगा, one by epsilon zero, epsilon R की जगह पे के यूज कर लेते हैं, क्यू का स्क्वायर बाय डिस्टेंस क्या है, आर डैश का होल स्क्वायर। बात समझ में आया नहीं आया? थोड़ा ध्यान से देखो, थोड़ा ध्यान से देखने के बाद हमको क्या दिख रहा है यहाँ पर कि one by four pi epsilon zero और यहाँ से यहाँ तक ये दिख रहा है क्या कुछ ऐसा, ये तो सेम ही चीज़ है ना, तो इसके जगह पे एफ आर स्क्वायर लिख सकते हैं क्या, है ना, एफ इंटू आर स्क्वायर इस पूरे जगह पे, तो एफ आर स्क्वायर है ना, और यहाँ पर हो गया के आर डैश का होल स्क्वायर। बात समझ में आया? ये हो गया एफ इन मीडियम। क्या बोल रहा था, मीडियम का फोर्स और हवा का फोर्स बराबर है, इन कह रहा था, ये नहीं बोला था इसने कि मीडियम में जो फोर्स लग रहा है वो फोर्स इन एयर के बराबर है। जो पहले लग रहा था, यहाँ पर जो फोर्स लग रहा था, यहाँ पर हवा है, इस कंडीशन में जो फोर्स लग रहा था वो मीडियम वाले में फोर्स के बराबर है, ये ना कहा exert same force in medium, है ना, तो दोनों फोर्स बराबर कर दिए। तो यहाँ से क्या आ गया, के आर डैश का whole square equal to R का स्क्वायर, तो आर डैश का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर का स्क्वायर बाय के, तो कुछ बचा क्या, R by root over K, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, सी। बात समझ आया? दो चार्ज था किसी, अ, मतलब हवा में था, दोनों में फोर्स लग रहा था एफ, दोनों को उठा करके मीडियम में डाल दिया तो मीडियम में फोर्स कम हो जाता है, है ना। तो लेकिन कह रहे दोनों में सेम ही फोर्स लग रहा है, इसका मतलब है जरूर है कि दोनों को नज़दीक लाया होगा, तो कितना R by root over K, है ना, इतना नज़दीक ला लिया होगा। बात समझ आया कि नहीं आया? ये सवाल का कोई सेंस बनता नहीं है। 14 नंबर क्वेश्चन को देखो, सबसे इजी सवाल था ये, है ना। इसमें कह रहा है माइनस में 2 माइक्रोकुलम का चार्ज है, यहाँ पर प्लस में 16 माइक्रोकुलम का चार्ज है, दोनों के बीच में डिस्टेंस कुछ डी है, इसका वैल्यू ए मान लेते हैं, इसका वैल्यू बी कर देते हैं। हमको पता है न्यूटन का थर्ड लॉ कि सर ए ने, है ना, force on A due to B इधर लग रहा होगा, तो बी पर भी फोर्स लग रहा होगा F on B due to A. हमको पता है तुम हमको फोर्स लगाओगे तो हम भी तुम्हारे ऊपर उतना ही अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएंगे। गाना याद है कि नहीं है? Force on A due to B equal to force on B due to A, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, है ना। बात समझ आया? तुम हमको क्लास में धोगे, हम तुमको चौक पे 4 बजे बुला करके धो देंगे। थर्ड लॉ नहीं है ये। <laughs> बात समझ में आया कि नहीं आया? चलो ठीक है, तो कहानी क्या होगा इसमें, बी इसका आंसर है ना, बी हो गया। करा इलेक्ट्रिक कॉर्नर इतना, तो करा इक्विलेटरल हैविंग इतना इतना resultant force on the charge C. तो कहना क्या चाह रहे हैं इसमें, थोड़ा ध्यान समझना कि हमारे पास 3 चार्ज है। कितने चार्ज हैं? 3 चार्जेस हैं और इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर पर हैं यहाँ पर, ठीक है। एक है 1 माइक्रोकुलम, ठीक है, ए बी सी, ए हो गया, ठीक है, इसको हम बी कर दे रहे हैं, इसको हम सी कर दे रहे हैं। ए पर है 1 माइक्रोकुलम, बी पर है हमारा माइनस में 1 माइक्रोकुलम और सी पर है 2 माइक्रोकुलम का चार्ज है। कह रहा है सी पर द रिजल्टेंट फोर्स ऑन इतना, जबकि डिस्टेंस भी दिया है 10-10 सेंटीमीटर का सब पे। बात समझा? ये सीन है यहाँ पर। तो बताओ क्या होगा, ए वाला बी वाले को रिपेल कर रहा होगा इधर की तरफ, है ना, तो force on C due to A इधर की तरफ, और बी वाला सी वाले को अपनी तरफ खींच रहा होगा, F on C due to B. मतलब बताओ दोनों कितना होगा। अगर हम पूछें F on C due to A कितना होगा, तो कह देंगे सर कि वो के पहला चार्ज 1, दूसरा चार्ज 2, बाय डिस्टेंस हो गया 10, ये सब सेंटीमीटर और ये माइक्रो कुलम में है, ये भी माइक्रो कुलम वगैरह का होल स्क्वायर, इतना का होल स्क्वायर लिख लेते हैं, जो भी आएगा यूनिट वगैरह लिख लेंगे यहाँ से। F on B due to C क्या आएगा, ये भी तो वही आएगा 1 इंटू टू, ये माइक्रोकुलम का होल स्क्वायर बाय 10 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर। क्या दोनों ही फोर्स बराबर है? क्या क्या दोनों ही फोर्स बराबर है? तो रिजल्टेंट क्या होता है, इक्वल, है ना, याद है दो फोर्स, अरे ये कैसे इक्वल, देखो ये 60 डिग्री हो गया, ये 120 डिग्री हो गया, और दो फोर्स अगर 120 डिग्री पर इक्वल हो तो रिजल्टेंट भी सेम आता है, ये हमको पता है, है ना। याद है वेक्टर में पढ़े थे कि हम वो बनाए, अब है ना। ये हो गया पैरेललोग्राम लॉ, है ना। अच्छा नहीं बना ही देते हैं। देखो एफ नेट क्या होगा, याद है दो फोर्स अगर बराबर हो तो एफ का स्क्वायर प्लस में दूसरा फोर्स भी एफ का स्क्वायर प्लस में टू एफ एफ कॉस कितना डिग्री है, 120 डिग्री, ऐसे करेंगे ना। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, टू एफ का स्क्वायर प्लस में टू एफ का स्क्वायर कॉस 120 डिग्री, तो टू एफ का स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, वन प्लस में कॉस 120 डिग्री का रूट। थोड़ा और बेटर वे में लिख सकते हैं यहाँ से, टू एफ का स्क्वायर वन प्लस में कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, वन प्लस कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है two cos square theta by two, ये यूज कर सकते हैं क्या, तो two cos square 120 by two, simple है। तो यहाँ से क्या आ गया, देखो तो दो बाहर आ गया, एफ बाहर आ गया और कॉस 60 बाहर आ गया। कॉस 60 वैल्यू पता है ना हमको कितना होता है, हाफ होता है ना। कॉस 60 वैल्यू कितना होता है, हाफ। तो यहाँ से क्या लिखेंगे, two F into half, basically F हो गया। बात समझ में आया? तो एफ कितना, यही है ना, एफ तो यही है, है ना। तो एफ का वैल्यू क्या हो जाएगा, क्या था यहाँ से, के वन माइक्रोकुलम इंटू टू माइक्रोकुलम और डिस्टेंस था टेन सेंटीमीटर, तो टेन सेंटी मतलब minus two into ten into ten minus में टू, ये हो जाएगा, सॉरी। तो यहाँ से क्या आ गया, के की जगह पे nine into ten raise to the power nine into दस पे पावर माइनस में twelve by ten into ten hundred into ten raise to the minus में फोर। तो यहाँ से क्या आ गया, nine into ten raise to the power minus में थ्री बाय हंड्रेड इंटू दस पावर माइनस में फोर। तो यहाँ से आ गया, देख लो कितना आ गया, nine into ten raise to the power, अच्छा सॉरी ऊपर में टू भी है ना, ऊपर में सॉरी टू भी है, इंटू टू तो एटीन हो गया ना, यहाँ से एटीन, सॉरी एटीन इंटू माइनस में थ्री प्लस में फोर, यहाँ पर दो नीचे में है माइनस में दो, तो क्या हो गया यहाँ से eighteen into ten raise to the power minus में two, zero point one eight newton, sorry minus twelve minus three, क्या गड़बड़ हुआ, माइनस में फोर ऊपर चला गया, nine hundred three two, sorry five ना फाइव ना फाइव ना, सॉरी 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 वन, ये three to five, three to six नहीं होता, थ्री टू फाइव होता है, है ना। तो ये आ जाएगा यहाँ से, गलती कर दिए थे हम थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ से हो गया एटीन इंटू इतना, तो एटीन माइनस में वन यानी कि one point eight newton answer, option number C correct answer हो गया, ऑप्शन नंबर सी। चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। बात समझ में आया कैसे हम सॉल्व किए, ठीक है। तो वैसे तो हमको पता था शुरुआत में दो फोर्स अगर 120 डिग्री पर हो तो रिजल्टेंट भी सेम ही आता है एग्जैक्टली, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं। Each corner A B, A and B has charges Q one and, On the other corner इतना इतना Q2 स्क्वायर वगैरह charge at equilibrium, then Q1 by Q2 is what, है ना, ये कह रहा है। समझना बात को क्या कहना चाह रहा है, कह रहा है कि, uh, each corner A and C has Q1 on the each corner D has charge minus में Q2 of square ABCD। ये सपोज कर लो कि एक स्क्वायर है, ये दिख गया square A B C D, ठीक है। इसके हर एक कॉर्नर पर कुछ चार्जेस वगैरह रखे हैं, है ना। ए पर रखा गया है प्लस में Q1 और सी पर भी रखा गया है प्लस में Q1, और, आ, बी और डी पर रखा गया माइनस में Q2, यहाँ पर रखा गया माइनस में Q2, और डिस्टेंस वगैरह मान लो L है, है ना, जो भी है L ही है, ठीक है। कह रहा है Q1 और Q2, चार्ज A पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है, कह रहा है कि चार्ज A पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है, है ना, charge A is in equilibrium. बात समझा? इसका मतलब क्या होगा, देखो जैसे इक्विलिब्रियम का मतलब फोर्स नेट किस पर, ए पर जीरो हो गया। अब ए पर फोर्स लगा कौन कौन रहा है, देखो ध्यान से, ए पर फोर्स कौन कौन लगा रहा है, तो बी लगा रहा है इधर की तरफ, बी लगा रहा है इधर की तरफ, सॉरी निगेटिव है ना, तो बी खींचेगा ना अपनी तरफ, तो बी खींच रहा होगा अपनी तरफ, है ना, बी निगेटिव है तो बी ऐसे एफ बी, सी बोल रहा होगा तुम दूर हटो एफ सी, और डी बोल रहा होगा तुम मेरे तरफ आ जाओ एफ डी। बात समझ में आया? यानी कि सीन क्या हो गया, एक तो इधर की तरफ लग रहा है के Q one Q two by L का स्क्वायर, एक इधर लग रहा है के Q one Q two by L का स्क्वायर, इस दोनों का रिजल्टेंट इधर हो जाएगा क्या, के Q one Q two by L का स्क्वायर इंटू रूट टू, क्योंकि बीचों बीच जा रहा है। और एक इधर जो लग रहा होगा फोर्स वो क्या हो जाएगा, के फोर्स जो है वो के क्यू वन का square by distance L root two का होल स्क्वायर, डायगोनल का लेंथ इतना ही होता है। अगर कह रहा है दोनों फोर्स बराबर है तो इधर लगने वाला डायगोनली अपोजिट सेक्शन में लगने वाला फोर्स नीचे वाले फोर्स के बराबर होना चाहिए। इसका मतलब क्या हो जाएगा, के क्यू वन का square by, L root two का ना, एल रूट टू का होल स्क्वायर जो है वो हमारे पास आएगा के Q one Q two by इधर हो गया हमारे पास एल का स्क्वायर, है ना, एल का स्क्वायर इंटू रूट टू। देखो तो के Q one K Q one cut गया क्या, तो बचा क्या, Q one by Q two ही, Q one by Q two ये ना पूछा जी, हाँ, तो Q one by Q two इधर कितना आ गया देखो, तो Q one by Q two इधर ही, ऊपर में रूट टू हो गया into L square into root two का स्क्वायर, यानी कि root two into root two by L square, L square से एल स्क्वायर कट गया, तो बेसिकली क्या हो गया, टू रूट टू हो गया क्या, बात समझ आया? दैट्स इट। कहना क्या चाह रहा था कि ए वाले पर कोई नेट फोर्स नहीं लग रहा है, तो बी वाला ए को खींच रहा होगा इधर की तरफ, डी वाला ए को नीचे खींच रहा होगा, सी वाला उसको रिपेल कर रहा होगा इधर की तरफ, है ना। तो यही सीन आ गया होगा यहाँ पर। तो नेट फोर्स हमने ए पर जीरो करवा दिया। कहना क्या चाह रहा है कि the, uh, force between two charges, है ना, अपार्ट इज, सपोज करो कि यहाँ पर एक चार्ज है Q, दूसरा चार्ज है Q2, है ना, ये Q1 Q2 क्या सेम तो बोला नहीं है, नहीं बोला है। एट 0.06 मीटर पर जो फोर्स है ये हमारा 5 न्यूटन का है। कह रहा है कि, uh, if each charges moved toward each other by 0.04 metre, दोनों एक दूसरे से 0.04 मीटर, uh, मूव करे, then force between them is becomes, है ना, क्या हो जाएगा बताओ। तो फोर्स का सीन क्या होगा, फोर्स बराबर लिख देंगे अभी Q1 Q2, है ना, K Q1 Q2 by distance क्या है 0.06 का स्क्वायर, 0.06, है ना, तो ये हो जाएगा यहाँ से। तो बेसिकली क्या हो गया, K Q1 Q2, नीचे से हंड्रेड हंड्रेड जाएगा ऊपर में, तो दस चार आ जाएगा क्या, नीचे में सिक्स थर्टी सिक्स हो जाएगा, ऐसा कुछ। बात समझ आया? इक्वेशन नंबर 1। अब सीन क्या है, Q1 और Q2 कह रहा है कि, अ, if each charges is moved toward each other, है ना, बाय 0.04 मीटर, दोनों एक दूसरे से 0.04 मीटर मूव किए हैं, तो 0.02 मीटर ना डिस्टेंस बचा अब इसके बीच में, नहीं आया समझ में, अब इतना रह गया। तो अब जो फोर्स आएगा वो कितना आएगा, अरे दोनों ही चार्ज 0.04 मीटर मूव किया है साथ में इधर, तो बचा डिस्टेंस क्या 0.02 मीटर। तो अब क्या फोर्स होगा, K Q one Q two by zero point zero two into zero point zero two. तो क्या लिख सकते हैं यहाँ से, K Q one Q two ten four by four, two two जा फोर हो जाएगा यहाँ पर। कह रहा है कि अब क्या हो जाएगा, तो सर इतना का वैल्यू तो देखिए एफ है, तो इस पूरे का वैल्यू एफ लिख दें क्या, तो यानी thirty six F, thirty six F by four, यानी कि नाइन हो गया क्या, हाँ सही है, नाइन होना चाहिए। और एफ का वैल्यू सॉरी 5 है, तो nine into five, forty five newton, force already दिया हुआ था, है ना, तो 45 न्यूटन ये हो जाएगा नया वाला फोर्स। बात समझ आया, हम सोचे दिया ही नहीं है, चलो ठीक है, बात समझ आया। ये था बहुत इजी सवाल था, बहुत हद से ज़्यादा इजी सवाल था, ठीक है। अब क्या ही बोला जाए इस सवाल को, अगर कह रहा है कि, अ, charge of the body becomes half, तो K Q by R square होता है ना ELECTRIC FIIELD, तो चार्ज को आधा करोगे तो ELECTRIC FIIELD भी आधा ही हो जाएगा ना, कुछ तो रहा नहीं इसमें, है ना। अरे चार्ज को अगर आधा कर दिए, इसको अगर हाफ लिख दिए, है ना, तो नया चार्ज क्या हो जाएगा, K Q by two R square, ये तो ई ELECTRIC FIIELD है, तो ई बाई टू हो जाएगा ना, हाफ हो गया।
क्या फिर से बताना पड़ेगा? ठीक, अब कह रहा है force exerted by the uniform ELECTRIC FIIELD on the electron having M E and proton M P are represented by F E and F P, है ना, then they are related to, दोनों में क्या रिलेशन होगा? ठीक है, सोच के देखो, अगर ELECTRIC FIIELD है यहाँ पर, इससे फोर्स कितना लग रहा होगा, किस पर, इलेक्ट्रॉन पे। तो इलेक्ट्रॉन फोर्स कितना होता है, इलेक्ट्रॉन पे फोर्स कितना हो जाएगा, क्यू ई, ई ई हो जाएगा। बात समझ आया है ना होगा, बात समझ में आएगा नहीं आया? और अगर प्रोटॉन होगा, अगर प्रोटॉन होगा तो ई प्लस होगा, तो उससे फोर्स किधर होगा, सॉरी ELECTRIC FIIELD ये एज्यूम करते हैं प्लस है और ये माइनस है, ये माइनस है, सॉरी, क्योंकि प्लस वाले पर सेम डायरेक्शन है, माइनस वाले पर उल्टे डायरेक्शन, इधर की तरफ फोर्स लग रहा होगा। तो ये हो गया, इसको हम कह देते हैं प्रोटॉन, इसको कह देते हैं इलेक्ट्रॉन। इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका भी ई होगा, सेम फोर्स, यानी मैग्नीट्यूड वाइज दोनों का वैल्यू सेम ही आने वाला है, क्योंकि चार्ज सेम है और ELECTRIC FIIELD भी सेम है। तो क्या लिखेंगे, एफ पी और एफ ई बराबर है, दोनों के मास में क्वेश्चन नहीं बने। आगे एक क्वेश्चन है, उस पर भी डिस्कस कर लेंगे यहाँ से। आगे एक सवाल है इसी तरह का, है ना, तो थोड़ा देखते रहना आगे। ये बात समझ में आएगी ना भाई, फोर्स ई तो दिया हुआ ना ELECTRIC FIIELD, इतना ही होता है, ठीक। A positively charged ball hangs from the silk thread, एक रस्सी से, सिल्क थ्रेड से एक पॉजिटिव चार्ज को रख, लटका दिया गया। We put a positive test charge Q naught at a point measure F by Q naught, है ना, then it can be predicted that the ELECTRIC FIIELD strength E, है ना। तो बात समझना क्या क्या कहानी है। एक सिल्क थ्रेड है, है ना, सिल्क थ्रेड पर मान लो कि कोई चार्ज क्यू है यहाँ पर, ठीक है। We put a positive test charge Q naught at a point and measure force by Q. यहाँ पर अगर सपोज करो कि हमने क्यू नॉट चार्ज रख दिया है, तो इसके कारण जो भी ELECTRIC FIIELD होगा, है ना, जैसे फोर्स होगा क्यू नॉट इंटू ई, है ना, होगा फोर्स। कह रहा है कि फोर्स बाय क्यू नॉट हमने जानना चाहा, फोर्स बाय क्यू नॉट ई होगा, बस होया। तो फोर्स बाय क्यू नॉट किसके बराबर होगा, then the it can be predicted that the ELECTRIC FIIELD strength E is equal to force by Q naught, है ना। हाँ, that's it, B correct answer, is it okay. चलो आगे बढ़ते हैं। In the diagram shown below, ये तो फ्लक्स का सवाल है लग रहा है नहीं, फील्ड स्ट्रेंथ एट पॉइंट। अच्छा एक बात और देखो, देखो सबसे ये सबसे कहानी कल, कल ही बताए थे ये वाला सवाल कि अगर ELECTRIC FIIELD ज़्यादा दूर जा रहा होगा, है ना, जहाँ पर ज़्यादा क्लोज है, यहाँ पर ELECTRIC FIIELD ज़्यादा, यहाँ पर ELECTRIC FIIELD कम, तो यहाँ पर ज़्यादा, यहाँ पर कम, ये बात समझा, जहाँ पर नज़दीक होगा ELECTRIC FIIELD वहाँ पर ज़्यादा होगा, ठीक है। तो field strength at point A is less नहीं होगा, field strength at point P equal नहीं होने वाला है, ए पर ज़्यादा होगा, सी बी पर कम हो, क्यू पर कम होगा, तो यानी सी करेक्ट है, है ना। तो ये बात है, जहाँ पर ELECTRIC FIIELD ज़्यादा घना है वहाँ पर ELECTRIC FIIELD ज़्यादा। अच्छा इसको ऐसे याद रखने के लिए सिंपली समझ लो, जहाँ पर अगर मान लो पॉजिटिव चार्ज है, तो ELECTRIC FIIELD क्या होता है, ऐसे ऐसे निकलता है ना। तो देखो ध्यान से क्या निकल रहा है, यहाँ पर ज़्यादा घना होगा ना, ज़्यादा घना होगा तो ELECTRIC FIIELD चार्ज के नज़दीक में खूब ज़्यादा तगड़ा होता है, और दूर होता है तो ELECTRIC FIIELD कम हो जाता है। बात समझ ऐसे समझना है। आगे बढ़ते हैं। Two unlike charges of same magnitude are placed at a distance d and intensity of the ELECTRIC FIIELD at the center of line joining में जीरो। ये तो क्या सवाल था, बात समझ नहीं यार, ये पीछे अभी किए थे ना, यहाँ पर एक चार्ज है क्यू, यहाँ पर भी एक चार्ज है क्यू, और दोनों के बीच का डिस्टेंस है डी दिया हुआ। तो कह रहा है कि बीचों बीच क्या होगा, तो सर ELECTRIC FIIELD जीरो, जितना ELECTRIC FIIELD इसका इधर की तरफ होगा उतना ELECTRIC FIIELD इधर की तरफ होगा, नेट जीरो हो जाएगा। ठीक है, इसका तो कोई मतलब है नहीं। अच्छा देखो, तो ये वाला सवाल जो अभी हम पीछे किए थे वही वाला सवाल है क्या, कि एक प्लस एट क्यू है यहाँ पर, प्लस में एट क्यू है, यहाँ पर माइनस में टू क्यू है, ठीक है, और दोनों के बीच का डिस्टेंस यहाँ पर एल दिया हुआ है। हम चेक कर रहे थे कि आगे जगह है कि नहीं है, नहीं है तो खैर कोई मतलब है नहीं। हमको पता है क्या ये बात कि छोटे वाला चार्ज की तरफ बाहर की तरफ ELECTRIC FIIELD होगा जीरो, क्या ये सवाल अभी हम लोग किए हैं ना ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर ही ELECTRIC FIIELD, इसको हम एज्यूम कर लेते हैं ए, इसको कर देते हैं बी, इसको कर देते हैं सी, यहाँ पर ELECTRIC FIIELD जीरो होगा, तो ELECTRIC FIIELD at C zero होने वाला है। क्यों? क्योंकि ए भी और बी भी दोनों ही बराबर बनाएगा यहाँ पर ELECTRIC FIIELD। मच्छर बहुत हो गया आजकल, है ना। तो के एट क्यू, अब बाय डिस्टेंस कितना होगा ये एज्यूम कर लो एक्स, है ना, तो एल प्लस एक्स का होल स्क्वायर, के यहाँ पर हो गया टू क्यू, क्यों दम दे रहे हो भाई, हटो, मरा भी नहीं, बताओ ऐसे कैसे काम चलेगा। के से के कट गया, टू से क्यू, टू से यहाँ फोर हो गया, तो यहाँ से हो गया फोर एक्स का स्क्वायर। तुम लोग ये मत बोलना कि सर मच्छर मार रहे हैं, ठीक है। तो टू एक्स एल प्लस में एक्स, ओहो ओहो, ठीक है। तो टू एक्स एक्सिस बताओ, अगर ये एल है और ये एल है तो टू एल हो गया क्या, कैसे समझ में आया सर? एट क्यू को जीरो पर रखा गया है, देखिए ध्यान से, आप सम, ये बोलेगा सर आप एक्स निकाले हैं, एल निकाले हैं, आंसर दे रहे हैं टू एल। देखिए ध्यान से कहना क्या चाह रहा है, ये ये कहना चाह रहा है कि अगर हमने इसको जीरो पर रखा है, ऐसे एट क्यू को जीरो पर रखा है ओरिजिन पर, तो ये ऑलरेडी एल हुआ ना, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया टू एल हो गया ना। अब इसका मतलब समझ में आया बात, अभी नहीं आया। एक्स का वैल्यू एल है तो कहाँ से एल है, बी से ना, तो ए से कितना हो गया two L, that's your answer, is that okay. अब आगे बढ़ते हैं। ELECTRIC FIIELD at centre is zero, किसमें, ए में, क्यों? क्योंकि सर इसके कारण ELECTRIC FIIELD इधर, इसके कारण ELECTRIC FIIELD इधर, इसके कारण इधर, इसके कारण इधर, ये याद है सबका सब सेम है तो बीच में जीरो हो जाएगा, ऐसा कोई मतलब तो है नहीं। बी में क्या होगा, देखो बी में क्या होगा, ये प्लस वाला ये माइनस वाले को अपने, आ, अपने से दूर भेज रहा होगा, सेंटर वाला इधर धकेल रहा होगा, ये भी अपने तरफ खींच ही लेगा, माइनस वाला दूर धकेलेगा, ये माइनस वाला दूर धकेलेगा, ये तो खत्म हो गया। प्लस वाला इधर धकेल रहा होगा, ये प्लस वाला इधर धकेल रहा होगा, ये दोनों खत्म, लेकिन नेट इधर बचा है ना, तो ये तो नहीं हुआ। इस पर देख लो ध्यान से, ये प्लस ये माइनस वाला अपनी तरफ खींचेगा, ये वाला धकेलेगा, ये अपनी तरफ खींचेगा, ये धकेलेगा, ये धकेलेगा, ये धकेलेगा, ये दोनों खत्म हो गया, नेट इधर बनेगा, नेट इधर बन जाएगा इसमें। सिमिलरली समझ गया बात को ना, तो ये ही सिर्फ आंसर है। अब आगे बढ़ते हैं। A charged particle is free to move in a ELECTRIC FIIELD, it will travel along. अच्छा एक बात इस सवाल को समझने के लिए हम मतलब मोटा मोटा बात दो तीन समझ लो। चार्ज उधर ही जाता है जिधर उसकी वेलोसिटी हो, चार्ज उधर जाएगा जिधर उसकी वेलोसिटी, फोर्स सिर्फ और सिर्फ उसके वेलोसिटी को चेंज करने का काम करता है, ठीक है। अगर मान लो शुरुआत में वेलोसिटी नहीं दी है तब चार्ज उधर ही जाएगा जिधर फोर्स लगा हो। बात समझा, इतना बैठा दिमाग में। तो यहाँ पर वही सवाल है कि ऑलवेज लाइन ऑफ फोर्स पे तो नहीं चलेगा, है ना। Along a line of force if its initial velocity is zero, है ना, the B is correct answer, है ना। इसके दो एग्जांपल भी समझ सकते हैं, जैसे अगर मान लो सर्कुलर मोशन में है तो बताओ वेलोसिटी इधर की तरफ है, क्योंकि फोर्स तो सेंटर की तरफ लगता है, एकदम ऐसा समझना, है ना। वेलोसिटी उधर है, फोर्स लग रहा है इधर, क्या फोर्स की तरफ बॉडी जाता है? नहीं जाता है, वो तो घूमते रहता है सर्कल में ना। तो समझ में बात, यही सीन है यहाँ पर, तो बी करेक्ट आंसर है। Along the line of force if it same initial velocity direction, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अगर वेलोसिटी जीरो है तब तो फिर जिधर फोर्स लगा उधर ही चल देगा यार, ठीक है उधर ही चलते हैं। यहाँ पर क्या सीन है सर, 27 नंबर में कहाँ पर देखो, ए पर देखो नज़दीक है ELECTRIC FIIELD और सी पर भी नज़दीक है ELECTRIC FIIELD, यानी कि ए और सी पर सेम होगा लेकिन बी पर कम होगा, ये बात पता है ना। तो ए और सी पर सेम और वो ए और सी पर ज़्यादा भी होगा, है ना। ELECTRIC FIIELD ए बी ज़्यादा होगा बी से, ELECTRIC FIIELD सी भी ज़्यादा होगा बी से, सॉरी बात समझा। तो ये सीन आ जाएगा सी वाला, बराबर तो होने वाला नहीं है। ये कैसे बना है, जहां पर नज़दीक है लाइंस वहां पर ELECTRIC FIIELD स्ट्रेंथ ज़्यादा, जहां पर नज़दीक लाइंस होगा वहां पर ELECTRIC FIIELD ज़्यादा, जहां पर दूर दूर है ELECTRIC FIIELD वहां पर ELECTRIC FIIELD कम, है ना। तो वो लॉजिक से हमने ये वाला डील किया। हमको पता है कि निगेटिव में ELECTRIC FIELDS आते हैं, पॉजिटिव से निकलता है। तो इस सीन में तो हमको सिर्फ सी ही दिख रहा, ये वाला में देखो ये खाली निगेटिव चार्ज है, इसमें आने का तो एगो सीन है यहाँ से, लेकिन निकलने का भी दिख रहा है यहाँ से दो गो लाइन है ना, ये तो पक्के गलत हो गया। ये तो घुस गया अंदर जा करके, फिर आ रहा है जा रहा है, क्या हो रहा है कुछ समझ में, यहाँ से निगेटिव से निकल रहा है, ये तो पक्के गलत हो गया। तो सी इज करेक्ट आंसर। बस हो गया। चलो इसको देखते हैं क्या कहना चाहते हैं। अगर हम कह दें कि ये रहा हमारा ELECTRIC FIIELD, है ना, electron enter in uniform ELECTRIC FIIELD, और वहाँ पर ELECTRIC FIIELD है दिया हुआ, किसी भी रफ्तार से आ रहा है, उस पर बताओ एक्सेलरेशन कितना होगा। तो हमको पता है कि अगर इलेक्ट्रॉन है तो उसे फोर्स कितना लगता है, इधर की तरफ लगेगा फोर्स, जिसका वैल्यू क्या होता है, ई होता है। अब फोर्स बराबर क्या होता है, एम ए होता है क्या, तो हम कह देंगे कि ई बराबर एम ए, तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, ई बाय एम।
तो ई बाय एम, लेकिन निगेटिव। निगेटिव क्यों? क्योंकि ELECTRIC FIIELD है इधर, फोर्स लग रहा है इधर है, तो यहाँ पर निगेटिव होगा। फिर समझ लो ELECTRIC FIIELD के डायरेक्शन में तो नहीं लगेगा, पॉजिटिव चार्ज पर ELECTRIC FIIELD के डायरेक्शन में फोर्स लगता है, निगेटिव चार्ज पर उल्टे डायरेक्शन में, तो उल्टा के लिए निगेटिव यहाँ पर लगाना है। बात समझ में आया? इसलिए बी करेक्ट हो गया। हो सकता था ए भी, है ना, तो थोड़ा गड़बड़ा जाएगा, जल्दीबाजी में उलट गया सीधा। हाँ, इस सवाल को हम थोड़ा देखो ध्यान से, थोड़ा छोटा कर दे रहा है। कहना ये चाह रहे हैं यहाँ पर, हाँ, ये सवाल जब भी आएगा, मतलब मान लो कि नहीं आना चाहिए क्योंकि बहुत कंट्राडिक्टरी पिक्चर है, मतलब ढंग का पिक्चर तो बनाया नहीं है इसमें, ठीक है, तो कोई सीन बनता नहीं है इसका। खैर फिर भी हम डील कर सकते हैं। कह रहा है कि highest charge to mass ratio क्या होगा, है ना, तो क्यू बाय एम रेशियो हमको निकालना है यहाँ पर, ठीक है। अगर एक चार्ज को हमने ELECTRIC FIIELD में डाल दिया है तो, तो बेसिकली जिसका डेविएशन ज़्यादा, ओ, किसका डेविएशन ज़्यादा हो रहा है ये यहाँ पर कहना चाह रहा है सर, जिसका जितना ज़्यादा तगड़ा वाला फोर्स लगा दीजिए उतना ज़्यादा निकल जाएगा। तो हमको पता है कि जो फोर्स है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, वो तो एम ए के बराबर हो जाएगा यहाँ से, है ना, जो कि क्यू ई के बराबर होगा, है ना, अगर ELECTRIC FIIELD सेम है तो। कह रहा है क्यू बाई एम का वैल्यू क्या हो जाएगा, देखो एक्सेलेरेशन बराबर क्या हो जाएगा, क्यू ई बाई एम, है ना, अरे एक्सेलेरेशन बराबर क्यू ई बाई एम। अब जिसका ज़्यादा एक्सेलरेशन, जिसका ज़्यादा एक्सेलरेशन उसी का डेविएशन ज़्यादा। बात समझ में आया? अरे नहीं समझ में आया, मतलब बॉडी इधर जा रहा है, चार्जर, अब फोर्स लग रहा है इधर, है ना। पहले अच्छा एक, एक दो सिंपल सवाल बताओ कि पॉजिटिव चार्ज की तरफ जा रहा है तो वन तो निगेटिव है, दूसरा निगेटिव, इसको पॉजिटिव होना पड़ेगा, इसमें कोई सवाल नहीं होना चाहिए, इतना तो आइडेंटिफाई हो गया। कह रहा है कि कौन ज़्यादा डेविएट कर रहा है, तो वैसे तो आंसर यहाँ पर सी होगा, लेकिन हाँ ये हमको प्रिडिक्शन नहीं कर सकते इस पिक्चर को देख करके कम से कम, लेकिन हाँ जो लॉजिक है सवाल के लिए हम उस पर डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर कि एक्सेलरेशन किसका ज़्यादा। तो अगर हम कहते हैं कि ई तो हमारा कांस्टेंट है, ई हमारा कांस्टेंट है, और, अ, हमको देखना है कि एक्सेलरेशन ऑफ वन में क्या सीन है, है ना। तो अगर क्यू बाय एम का रेशियो में अगर चार्ज ज़्यादा, अगर चार्ज ज़्यादा है, बात समझा, कह रहा highest charge to mass ratio, तो अगर क्यू बाय एम रेशियो दिख रहा है ना, तो क्यू बाय एम रेशियो किसका ज़्यादा होगा, तो ए बाय ई हो जाएगा, है ना। तो जिसका एक्सेलरेशन ज़्यादा, जिसका एक्सेलरेशन ज़्यादा, एक्सेलरेशन समझ रहे हो बात को, कि जिसका एक्सेलरेशन ज़्यादा उसका डेविएशन ज़्यादा, बात समझ में आया कि नहीं आया? हेंस यहाँ पर बी वाला जो तीन नंबर ऑप्शन है, इसका मतलब जो आंसर देने वाला है वो कह रहे हैं ये तीन वाला ज़्यादा डिफीट कर गया है, इसीलिए तीन वाला आंसर होगा। बात समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ पर बस इसमें समझना जिसको जिसका ज़्यादा एक्सेलेरेशन, और एक्सेलेरेशन ज़्यादा होने के लिए क्यू बाई एम रेशियो ज़्यादा होना पड़ेगा, है ना। और यही लॉजिक है हमारा, आम, आगे भी पढ़ेंगे हम लोग मैग्नेटिज्म वगैरह में, जब थॉम्सन का इलेक्ट्रॉन वगैरह चलेगा तब हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे, वही क्यू बाई एम रेशियो निकाला था इलेक्ट्रॉन का, ठीक है, आगे भी डिस्कस करेंगे इसको। खैर याद है डायपोल मोमेंट, एक डायपोल होता है माइनस क्यू और एक प्लस क्यू होता है, दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर हम कर देते हैं टू एल है, तो डायपोल मोमेंट पी वेक्टर कितना होता है, Q into two L from negative to positive. Charge दिया हुआ है और लेंथ दिया हुआ है, सेपरेट है फाइव मिलीमीटर। चार्ज दिया कितना, ट्वेंटी नैनो कूलम्ब, है ना, और सेपरेटेड बाय डिस्टेंस फाइव मिलीमीटर। अब यहाँ पर सर टू इंटू पाँच नहीं कर देना, ये ट्वेल्व है ही है दोनों के बीच का डिस्टेंस, तो इसलिए सीधा सीधी फाइव मिलीमीटर कर लेना है। बात समझ में आया कि नहीं आया? तो ये हो जाएगा, तो ट्वेंटी इंटू फाइव हंड्रेड हो गया, into ten raise to minus में ट्वेल्व हो गया, है ना। तो हंड्रेड, क्या मजाक है, कूलम्ब इंटू मीटर, है ना, सेंटीमीटर में कौन देने बोला था इसको, खैर छोड़ो। Hundred into ten raise to power minus में ट्वेल्व को लिख सकते हैं माइनस में टेन इंटू दस माइनस में दो, ऐसा कुछ कर सकते हैं, और माइनस दो और ये दोनों खत्म हो जाएगा। अरे इसको लिख सकते हैं ना माइनस दो और हंड्रेड, तो गया टेन माइनस में टू माइनस में टेन इंटू हंड्रेड सेंटी, अरे सेंटी को लिख सकते हैं ना इतना, कोई नहीं आया, ऐसा वैसे हो गया। ट्वेंटी नैनो कूलम्ब सही तो लिखे हैं, और फाइव मिलीमीटर सेपरेट है। Calculate the magnitude dipole moment, charge दिया हुआ है ट्वेंटी नैनो कूलम्ब और ट्वेल्व का डिस्टेंस दिया है फाइव मिलीमीटर, और मिली के लिए माइनस वन कर लेंगे तो माइनस टेन हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू फाइव हंड्रेड हो जाएगा, तो माइनस में एट तो कम से कम होना ही चाहिए था, है ना, माइनस में एट सेंटीमीटर। तो हमको दिख तो कोई भी नहीं रहा है, तो इसलिए ये होगा आंसर, ठीक है, गलती है इसमें, चेक कर लेना एक बार, ठीक है। खैर थर्टी टू नंबर में बात करते हैं। थर्टी टू इलेक्ट्रिक चार्जेस क्यू इतना, कॉर्नर ऑफ द इक्विलेटरल ट्रायंगल इतना, तो magnitude of electric dipole moment of the system बताओ क्या होगा। ध्यान समझना पूरा कहानी क्या है। इस सिस्टम में क्या रहा है कि तीन चार्ज को हमने ऐसे रखा है, देखो ध्यान से कैसे, एक क्यू, दूसरा भी क्यू, तीसरा है माइनस में टू क्यू, ठीक है, ऐसे करके चार्ज रख दिए। तो एक, एक ऐसे इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, माइनस टू क्यू को हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो ध्यान से, माइनस टू क्यू को हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, माइनस क्यू और माइनस क्यू, तो एक माइनस और एक प्लस मिल करके एक डायपोल मोमेंट इधर बनाएगा पी वेक्टर, और एक माइनस और एक माइनस मिल करके इधर बना देगा पी वेक्टर। तो रिजल्टेंट के इधर हो जाएगा दोनों के बीचों बीच, हो ना, है ना, 60 डिग्री हो गया ना ऐसे। तो जो पी नेट आएगा वो क्या आएगा, पी का स्क्वायर, अगर दो वेक्टर बराबर होता है तो पी का स्क्वायर प्लस में पी का square two P P cos sixty degree का रूट। बात समझा? तो बेसिकली हो जाएगा यहाँ से टू पी कॉस सिक्सटी का आधा, तो टू पी कॉस थर्टी डिग्री, तो टू पी कॉस थर्टी का value, sorry cos thirty value root three by two, तो I think P root three आ जाएगा, है ना। अब बोलो ये कहाँ से लेके आ गए सर सडनली, तो पी रूट थ्री ये कहाँ से लेके आए? अगर दो फोर्स बराबर हो तो resultant two P cos theta by two होता है, हम वहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं, बाकी तुम लोग वहाँ से भी पुट कर लो, कॉस सिक्सटी वगैरह कट जाएगा तो वही आएगा पी रूट थ्री, है ना। अरे यहाँ से भी निकाल दें, लो रूट ओवर पी का स्क्वायर प्लस में पी का स्क्वायर कॉस सिक्सटी का वैल्यू हाफ और हाफ खत्म हो गया तो पी का स्क्वायर हो गया। तो बेसिकली अगर थ्री पी का स्क्वायर का रूट, तो बेसिकली हो गया पी रूट थ्री, तो ये भी हो गया ना सर, ठीक है। तो कहाँ हो गया पी मतलब Q into L root three, तो सी करेक्ट हो गया आंसर। बस समझा? अरे पी मतलब क्यू इंटू एल हो जाता ना, दोनों बीच का डिस्टेंस एल। तो what is the angle between dipole moment ELECTRIC FIIELD strength on the equilateral line के बारे में बात कर रहा है, तो ध्यान से समझो। What is the angle between ELECTRIC FIIELD dipole moment, dipole moment किधर हो गया, माइनस क्यू से प्लस क्यू के बीच में, और इसको बोलते हैं एक्सिस और इसको बोलते हैं इक्वेटर। ये बात पता होगा तुम लोग को, ठीक है। ELECTRIC FIIELD एट एक्सिस कितना होता है, टू के पी वेक्टर बाय एक्स का क्यूब, है ना। और ELECTRIC FIIELD एट इक्वेटर कितना होता है, माइनस में के पी वेक्टर बाय एक्स का क्यूब, याद है, इतना तो पता होगा। खैर यहाँ कह रहा है कि ELECTRIC FIIELD strength due to it on equatorial line, है ना, सॉरी इक्वेटोरियल लाइन और डायपोल मोमेंट के बीच का एंगल कितना दिख रहा है, 90 डिग्री। बोलो अभी तो बताए, ठीक है, देखो साफ साफ दिख रहा होगा। अच्छा लिख देते हैं इधर भी, ELECTRIC FIIELD at axis equal to है टू के पी वेक्टर बाय एक्स क्यूब, और ELECTRIC FIIELD एट इक्वेटर कितना दिख रहा है, के पी वेक्टर बाय एक्स क्यूब निगेटिव में, तो यानी कि इसके जगह पे क्या लिख सकते हैं, two times of ELECTRIC FIIELD एट इक्वेटर, है ना। तो कहना क्या चाह रहा है ये, E A is the ELECTRIC FIIELD due to the dipole its axis, यानी कि ई ए जो है ये हमारा टू टाइम्स ऑफ ई क्यू है, क्योंकि इसने ई क्यू बोला है इक्वेटोरियल प्लेन पर, तो two E Q C correct, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेट द टॉर्क। याद है टॉर्क, टॉर्क का सीन क्या होता है? हम लोग अगर बोलें कि ये रहा हमारा ELECTRIC FIIELD और इसी ELECTRIC FIIELD में हमने एक डायपोल को रख दिया हुआ है ऐसे, यानी कि माइनस में क्यू यहाँ रख दिया, यहाँ पर प्लस में क्यू रख दिए, इस प्लस पे इधर फोर्स लगेगा क्यू ई, याद है, और इस पर इधर फोर्स लगेगा क्यू ई। इस चक्कर में मान लो ये डिस्टेंस टू एल है, तो इस चक्कर में ये घूमने लगेगा, है ना, ये उन दौड़ने लगेगा। ये बात समझा, ये जो पूरा का पूरा डायपोल है ये घूम जाएगा ऐसे, क्योंकि देखो एक क्यू ऐसे लग रहा है, एक क्यू ऐसे लग रहा है, तो ट्र घूम जाएगा ऐसे, है ना, तो ये सीन हो जाएगा। अगर मान लो कि थीटा अगर है तो ये लेंथ कितना हो जाएगा, टू एल का कॉस थीटा, है ना, ऐसा कुछ हो जाएगा। तो जो टॉर्क आएगा वो क्या आ जाएगा, Q E into two L का कॉस थीटा, और क्यू इंटू टू एल क्या होता है, पी होता है, तो बेसिकली हो गया पी ई का, sorry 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 sine theta ना होगा इधर, साइन थीटा, ये साइन थीटा होगा, रुक जाओ, okay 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 okay, theta नीचे होता है ना, जिधर थीटा उधर कॉस थीटा है ना, तो टू एल का साइन थीटा इधर हो जाएगा, ये भी साइन थीटा होगा यहाँ से, तो पी ई साइन थीटा हो गया। अच्छा ये तो पी क्रॉस ई होता है क्या, है ना, तो बेसिकली हो गया टॉर्क वेक्टर, ये प्रूव भी कर दिए। अब आगे बढ़ते हैं, कह रहा है calculate the torque acting on it, तो पी दिया हुआ है हमको, है ना, इतना, तो four into ten raise to minus में नाइन, और ELECTRIC FIIELD भी देकर रखा है five into ten raise to four, और एंगल भी देकर रखा है थर्टी डिग्री with direction of ELECTRIC FIIELD, ठीक है, sine thirty degree, sine thirty half होता है क्या, तो हाफ से ये दो कट गया, तो फाइव टू जा ten into ten raise to minus में फाइव हो गया, तो बेसिकली हो गया टेन माइनस में फोर, ए आंसर, बात समझ आया, ठीक है। तो ये था हमारा, क्या बोले अभी बताएँ, पी क्रॉस ई है ना, टॉर्क क्या होता है, पी क्रॉस ई होता है ना, देखो अभी पीछे प्रूव भी कर दिए, है ना, तो ये याद रखना था। अब आगे बढ़ते हैं, electric dipole is placed at the uniform field in the dipole axis में थीटा डायरेक्शन इतना, तो ये डायपोल स्टेबल इक्विलिब्रियम, स्टेबल इक्विलिब्रियम होने के लिए क्या होना चाहिए, जीरो डिग्री पर होना चाहिए। देखो तीन कंडीशन याद रखना टॉर्क के लिए। अगर हम कहते हैं कि ये हमारा ELECTRIC FIIELD ऐसे है और डायपोल को हम ऐसे रख दिए, तो यहाँ पर टॉर्क नेट क्या आएगा, अगर थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री है, थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री है, डायपोल भी ऐसे ही है, ये रहा ELECTRIC FIIELD, तो टॉर्क क्या आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि P E sine, P E sine zero degree करोगे ना जी तो ये जीरो आ जाएगा ना। और अगर हम ये रहा ELECTRIC FIIELD और थीटा का वैल्यू नाइन्टी डिग्री कर लेते हैं, तो पी को इधर कर दिए, है ना, तो इस कंडीशन में टॉर्क नेट तो आ जाएगा ना खतरनाक वाला, तो P E sine ninety degree sine ninety one हो जाता है, पी ई हो जाएगा, तो या तो जीरो नहीं हुआ, है ना। और इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, मान लो उल्टा डायपोल रख दिया इसे, है ना, ई, तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, टॉर्क नेट अभी भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि थीटा का वैल्यू वन एटी डिग्री रखे हैं। लेकिन ये दोनों कंडीशन में इक्विलिब्रियम होगा, ये दोनों कंडीशन में इक्विलिब्रियम होने वाला है, ये भी हमारा इक्विलिब्रियम होगा और इस कंडीशन में भी हम कह देंगे इक्विलिब्रियम तो आएगा ही, ठीक है। लेकिन अगर स्टेबल इक्विलिब्रियम होने का मतलब क्या है कि वो डायपोल को अगर हिला डुलाएंगे भी तब भी वहीं आ जाएगा, वो सिर्फ और सिर्फ तभी हो सकता है जब ये कंडीशन हो, ठीक है, थीटा को जीरो डिग्री। अब ये क्यों होगा सोच के देखो, अगर हम डायपोल को यहाँ से, यही डायपोल है, यहाँ थोड़ा सा भी अगर हिला दें तो फिर से ऐसे फोर्स लग करके जो सीधे इसी, इसी डायरेक्शन में घुमा देगा। यानी कि अगर मान लो कि ELECTRIC FIIELD ऐसे है, ELECTRIC FIIELD ऐसे और डायपोल को ऐसे रखे, थोड़ा सा भी हिलाएंगे तो इस पर फिर से फोर्स लगे इधर खींच देगा, इधर कर दे तब भी इधर खींच देगा। लेकिन अगर डायपोल इधर उल्टा रख दिए सॉरी बात को ऐसे इस वाले सेंस में, अगर तुमको ये समझना है थोड़ा अच्छे समझो, ये वाला, ये वाला सेंस में अगर ऐसे कर दे, यहाँ पॉजिटिव है यहाँ निगेटिव है, तो निगेटिव पर तो फोर्स इधर लग जाएगा ना, पॉजिटिव पे ऐसे लग जाएगा। तो ये जो सीन होगा अगर ऐसे हो गया धड़ाक से ऐसे घुमा देगा इसको, बात समझा, तो ये हो जाएगा यहाँ पर, तो ये हो गया हमारा अनस्टेबल और ये हो गया स्टेबल। तो अब क्या आंसर तो सीधा सीधा दिख रहा होगा सी, है ना, जीरो डिग्री पर स्टेबल इक्विलिब्रियम आएगा। अनस्टेबल इक्विलिब्रियम कहाँ होगा, समझ गए बात को, वन एटी डिग्री पर, है ना। चलो ठीक है, कह रहा ELECTRIC फ्लक्स बता दो, तो फ्लक्स का मतलब होता है ELECTRIC FIIELD dot of area vector. ELECTRIC FIIELD दिख रहा है हमको फोर आई कैप प्लस में फोर जे कैप प्लस में फोर के कैप, और एरिया वेक्टर दिख रहा है हमको फाइव आई कैप। तो क्या करते हैं, आई वाले को आई से मल्टीप्लाई, तो twenty newton per coulomb metre square, तो ट्वेंटी यूनिट्स। समझ में आया ना, फ्लक्स क्या होता है, ई इंटू एरिया, तो ELECTRIC FIIELD पता था, डॉट प्रोडक्ट करवा दिए। What is the nature of Gaussian surface involve in the Gauss law? कैसा होता है Gaussian surface involve in the Gauss law? Obviously एक स्केलर क्वांटिटी है गॉसियन सरफेस, है ना, कोई मतलब तो है नहीं इसका, है ना। गॉसियन सरफेस इन्वॉल्व इन, बस यही स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। The Gaussian surface for the calculating ELECTRIC FIIELD due to the charge distribution. Any surface near the charge distribution always spherical in always नहीं होता। Asymmetrical closure, uh, containing charge uh, at every point ELECTRIC FIIELD has a single fixed value. देखो ध्यान से पहले समझ लो, है ना, ऑब्वियसली सी तो करेक्ट होगा ही आंसर, ठीक है। लेकिन हम लोग गॉसियन सरफेस लेते कैसे हैं, जैसे मान लो कि अगर हमारे पास पॉइंट चार्ज है तो हम चाहते हैं ऐसा गॉसियन सरफेस लें, है ना, गॉसियन सरफेस हम ऐसा बनाएं यहाँ पर जिससे कि वहाँ पर या तो ELECTRIC FIIELD वहाँ पर फिक्स हो जाए, ELECTRIC FIIELD या तो फिक्स हो जाए, थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री हो या तो नाइन्टी डिग्री हो, ये हमारा कंडीशन होता है। अब ये तभी हो सकता है जबकि हम सिमेट्रिकल सिचुएशन हम डील करें यहाँ पर, तो सिमेट्रिसिटी होगा, चार्ज से जितना इधर होगा उतना ही इधर हम बना लें, इधर ही बना लें, सिमेट्रिक कंडीशन बना दें, तब हमारा बन सकता है। अगर हम लाइन चार्ज ले लें, उसे हम याद करो कि सिलेंडर बनाते हैं इस कंडीशन में, तो है ना, चार्ज हम कहते हैं कि या तो एरिया वेक्टर ऐसे हो जाएगा या तो ऐसे हो जाएगा, तो एरिया वेक्टर में परपेंडिकुलर हो गया, ELECTRIC FIIELD ऐसे हो गया, इस कंडीशन का तो सेंस ही नहीं बना, है ना, यहाँ पर फ्लक्स ही जीरो हो जाएगा। इसीलिए हम ऐसा लेते हैं कि हर जगह चार्ज वगैरह सिमेट्रिकल कंडीशन आ जाए, है ना, तो सिमेट्रिकल क्लोज्ड स्फीयर, है ना, दैट्स अ करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ये तीन कंडीशन याद रखना है कि गॉसियन सरफेस हम ऐसा लेते हैं कि या तो ELECTRIC FIIELD फिक्स हो जाए, थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री या नाइन्टी डिग्री हो जाए। जीरो रहेगा तो ये कॉस थीटा करने में आसानी मिलेगा हमको, और क्योंकि कॉस जीरो का वैल्यू वन हो जाएगा, और है ना, नाइन्टी डिग्री हो जाएगा कॉस जीरो जीरो, तो मामला खत्म, फ्लक्स ही जीरो, हाँ, तो इसलिए आगे बढ़ते हैं। Flux coming out from the unit positive charge enclose in air, है ना, तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है याद है, Q net by epsilon zero होता है। अब चार्ज तो वन दिया है क्योंकि यूनिट पॉजिटिव चार्ज लिखा है, तो आई थिंक एप्सिलॉन जीरो का इनवर्स बी, है ना। और हमको पता है कि charge Q is placed on the intersection of the body diagonal of the cube, the electric flux passing through one of its face. अब बताओ कि एक फेस से क्यूब में, अगर क्यूब के बीच में अगर हम चार्ज रखें बॉडी डायगोनल, समझो बात को ध्यान से क्या कहना चाहता है, देखो वर्ड कितना खतरनाक यूज किया इसने, ठीक है, बात समझना। सपोज कर लो कि यहाँ से हमने एक बॉडी डायगोनल ऐसे खींचा, एक बॉडी डायगोनल ऐसे खींचा, ऐसे यहाँ से, दोनों का इंटरसेक्शन बीच हो गया, यानी क्यूब के जस्ट बीचों बीच हमने एक चार्ज रखा है क्या, और इसी कारण से Q net, sorry flux net क्या हो जाता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। लेकिन ये तो भाई छह फेस से ना निकल रहा होगा, इतना इधर इतना इधर इतना उधर इतना इतना, है ना, तो यानी कि एक फेस से कितना निकल रहा होगा फ्लक्स थ्रू वन फेस, है ना, वन फेस से कितना होगा, तो क्यू बाय सिक्स एप्सिलॉन, क्योंकि छह फेस है तो एक फेस से Q by six epsilon zero, तो ये करेक्ट आंसर, ठीक है। The electric flux through a close Gaussian surface depends on the, है ना, इलेक्ट्रिक फ्लक्स किस पे डिपेंड करेगा बताओ, Q net by epsilon zero epsilon R, अगर मीडियम वगैरह है तो एप्सिलॉन आर पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो net charge enclose by the permittivity of the medium obviously, और net charge enclosed and permittivity of the medium and size of the Gaussian surface, no size पर तो डिपेंड नहीं करेगा, ये मामला हो गया गड़बड़। गॉसियन सरफेस कैसा भी रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे हम अगर, अ, बोलें यहाँ पर एक चार्ज रख दिए हैं, ऐसे रख दिए हैं, ऐसा रख दिए हैं, हर के लिए सेम फ्लक्स, इसके लिए जितना फ्लक्स होगा फाइव वन, इसके लिए फ्लक्स फाइव टू होगा। अगर हम कुछ भी बना दें हर समय फ्लक्स सेम होने वाला है, ये बात पता होना चाहिए। यानी कि शेप और साइज पर डिपेंड नहीं करता। सपोज करो कि हम स्फेरिकल रीजन में हम चार्ज रख दिए या फिर क्यूबिकल रीजन में रखें, हर कंडीशन में क्यू बाय एप्सिलॉन जीरो ही होता है। तो बी तो गलत हो गया। Net charge enclosing only, uh, permittivity of medium नहीं है, हाँ ये ए इज करेक्ट आंसर, है ना। अब बोलोगे ये सर नया वाला निकाल के लेके आए मार्केट्स में, तो नहीं, ये, ये मार्केट में नया नहीं है, मीडियम पर डिपेंड करता है, है ना, क्योंकि एप्सिलॉन जीरो के साथ एप्सिलॉन आर भी आता ही है, तुम लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। अगर हम हवा में बात करें तभी ऐसा सीन आता है, ठीक है। तो ए इज करेक्ट आंसर।
अब आगे बढ़ते हैं, इसका क्या ही बोला जाए। Net flux through the square, याद करो एक फेस बना सकते हैं क्या इसका ऐसे, अगर हम कह देंगे ये हमारा एक क्यूब वगैरह होता, बात समझ में आया, तो क्यूब के बीच में भी चार्ज है, है ना, तो नेट फ्लक्स क्या होगा यहाँ पे, Q upon six epsilon zero. Charge देके रखा है क्या, टेन माइक्रोकूलम, तो ten microcoulomb by six epsilon zero, eight point minus में ट्वेल्व। क्या तुम लोग सॉल्व कर लोगे इसको, क्या सॉल्व कर लोगे तो आंसर आ जाएगा सीधा सीधी, है ना। तो बात समझ आया, चलो ठीक है हम कर दें ना, तुम लोग कर लेना। अब आगे बढ़ते हैं, the ELECTRIC FLUX through the sphere, बताओ क्या बताए थे, स्फीयर कैसा भी रहे हर कंडीशन में सेम होता है क्या, तो यहाँ पर ना अभी तो पीछे बता ना, कैसा भी शेप रहे हर समय फ्लक्स सेम होगा, is same for the all figure, ठीक है, ये है। The total ELECTRIC FLUX कम क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो, क्या बात है। देखो ध्यान से क्या कहना चाहता है, eight dipoles of the charge of magnitude E each are placed inside the cube. Cube के अंदर में आठ गो डायपोल रख दिया है। समझना बात को, ये बहुत ही भारी सवाल हो सकता है अगर बात नहीं समझोगे तो, ठीक है। आठ गो डायपोल रख दिया है, है ना, net dip-, net charge of dipole होता क्या है, इक्वल टू जीरो हो जाता है। डायपोल का नेट चार्ज क्या होता है, जीरो होता है ना। देखो माइनस क्यू प्लस क्यू दोनों मिलकर के क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। तो अंदर में आठ गो डायपोल रखेंगे, पचास गो डायपोल रखेंगे, नेट चार्ज अंदर में तो जीरो ही है ना, बात समझा। तो नेट जो आएगा वो Q enclose by epsilon zero होता है, और क्यू इनक्लोज तो है ही नहीं, बात समझा। अरे आठ गो डायपोल रख दिए, दो एक गो डायपोल रख दिए तो फ्लक्स नहीं होगा ना, ELECTRIC FIIELD वगैरह होगा, फ्लक्स नहीं होता है, ठीक है। Two parallel infinite line charge lambda and minus lambda are separated by a distance r in the, uh, space. The net ELECTRIC FIIELD exactly midway between the two lines is what? समझ लो बात को, क्या कहना चाहता है कि दो लाइन है रखा हुआ ऐसे, एक में प्लस लेमडा कर दिया है, यहाँ पर एक माइनस में लेमडा कर दिया है, और डिस्टेंस रखा गया दोनों के बीच में आर, ठीक है। कह रहे कि बीचों बीच ELECTRIC FIIELD क्या होगा। अब समझना बात को, इस प्लस के कारण इधर की तरफ ELECTRIC FIIELD होगा दूर की तरफ, और इस माइनस के कारण भी नजदीक की तरफ होगा, तो नेट ELECTRIC FIIELD क्या होगा, टू ही हो जाएगा क्या। तो टू ELECTRIC FIIELD का फॉर्मूला याद है, lambda by two pi r epsilon zero, two pi r कितना, यहाँ से लेकर डिस्टेंस कितना, आर बाई टू ना, R by two epsilon zero, ये तो कट गया, तो two lambda by pi r epsilon zero, ये हो गया। एक लाइन चार्ज के कारण ELECTRIC FIIELD कितना होता है, lambda by two pi r epsilon zero होता है, याद कर लो, है ना, lambda by two pi r epsilon zero होता है ELECTRIC FIIELD due to line charge.
ये क्या है, ELECTRIC FIELD due to infinitely long charged rod, है ना, इसका याद रखना है। और आर क्या है, उस वायर से उस पोजीशन का डिस्टेंस जहां पर कि हमको ELECTRIC FIELD निकालना होता है, ठीक है। Okay, the two plate having, uh, surface area A and kept parallel to each other at a shortest distance d, they carry charge plus q and minus q. The ELECTRIC FIELD at the separation, uh, space between the plate will be, क्या होगा, समझ लो बात को। फिर से देखो, एक प्लेट है, इस प्लेट का ELECTRIC FIELD याद है कितना होता है, सिग्मा बाई टू एप्सिलॉन जीरो, है ना, याद होना चाहिए ये बात। तो कह रहा है एक प्लेट ये है, एक प्लेट ये है, एक पे हमने प्लस क्यू रखा है, यहाँ पर माइनस क्यू रखा है, और दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है। तो बीचों बीच ELECTRIC FIELD क्या होगा, प्लस कारण अभी बताएं इधर, माइनस कारण भी नज़दीक की तरफ, प्लस के कारण दूर, माइनस कारण नज़दीक, याद रखना है इस बात को। तो नेट ELECTRIC FIELD क्या लिखोगे, तो सर टू ई हो जाएगा, तो टू ई की जगह क्या, सिग्मा बाई टू एप्सिलॉन जीरो, तो बेसिकली क्या होगा, सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो। और सिग्मा क्या होता है, charge per unit area. Sigma क्या होता है बोलो तो, चार्ज फ्लो, चार्ज जो होता है पर यूनिट एरिया होता है सिग्मा, सरफेस चार्ज डेंसिटी इसको बोलते हैं। तो आ गया आंसर हमारे पास Q upon epsilon zero A, A is correct answer. बस हो गया, ये था यहाँ का सवाल। लीनियर चार्ज डेंसिटी पूछ रहा है, अभी तुरंत सवाल बना है ये वाला। तो देखो तो क्या है कहानी इसमें कि हमको पता है ELECTRIC FIELD का value lambda by two pi R epsilon zero होता है, ये पढ़े, और ELECTRIC FIELD का वैल्यू दिया हुआ है यहाँ से eighteen into ten ratio four हो जाएगा, है ना। और लेमडा नहीं पूछे, लेमडा ही पूछा है, तो लेमडा का वैल्यू क्या हो जाएगा, eighteen into ten ratio four into two, pi के जगह पे थ्री पॉइंट वन फोर यूज़ कर लेते हैं, आर तो दिया है जीरो पॉइंट जीरो टू मीटर, है ना, और एप्सिलॉन जीरो का value eight point eight five into ten minus में और ट्वेल्व, इन सबको मल्टीप्लाई कर लोगे तो इतना कूलम्ब पर मीटर आ जाएगा आंसर। हम नहीं करेंगे, कर लेना आंसर, है ना, समझ में आया बात, बहुत आसान था। ये देखो ध्यान से क्या कहना चाह रहा है कि एक चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन है, किसी रफ्तार भी से भाग रहा है, ठीक है, और यहाँ पर एक positive linear charge density lambda है, है ना। Electron revolve around the circular path under the influence of, यहाँ से अगर हमने एक ऐसे करके इमेजिन करो कि सीन क्या हो रहा होगा, तो ऐसे करके एक सर्कुलर पाथ है ना, ये पूरा पूरा चार्ज रॉड है, एक सर्कुलर पाथ में इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं। क्यों घूम रहा होगा? कि अंदर में एक फोर्स लग रहा होगा ऐसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, बाहर में लग रहा होगा सेंट्रीपिटल फोर्स, जिसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, कि एफ सी जो होगा वो एफ ई के बराबर हो जाएगा। तो एफ सी मतलब क्या, M V square by R equal to electrostatic force क्या होगा, ई, ई ELECTRIC FIIELD कितना होता है, lambda by two pi R epsilon zero होता है क्या, पढ़े हो अभी तुरंत, lambda by two pi R epsilon zero, ये ना समझ में आया बात। तो कह रहा है कि भी का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो भी का स्क्वायर बराबर क्या हो गया, यहाँ से देखो तो आर से आर कट गया क्या, आर से आर कट गया, तो E lambda by M two pi epsilon zero, तो भी तो कुछ तो है ही नहीं आर में कांस्टेंट वगैरह है ना, तो सब तो कांस्टेंट ही हो गया ना, E lambda by two pi epsilon zero into M. I think R पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है ना, तो आर पे डिपेंड नहीं कर रहा है, तो दैट्स अ करेक्ट आंसर। तो मतलब देखो यहाँ डिपेंडेंसी चेक करना था कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, तो आर पर तो है ही नहीं ना, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर पर जीरो, आर ही कट गया, आर रहता तो हम आंसर बता सकते थे, बस समझा, तो यहाँ पर है ही नहीं। ये बात समझ में क्या हो रहा है कि एक वायर है, एक इस तरह से एक वायर है, यहाँ पर देखो क्या हो रहा था कि एक वायर है, इस वायर के, अ, अराउंड एक इलेक्ट्रॉन को घुमाया जा रहा है ऐसे ऐसे, है ना, ऐसे ऐसे, बस समझा, ऐसे ऐसे हम इसको घुमा रहे हैं। तो क्यों घूम रहा है, क्योंकि ये चार्ज के ऊपर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा इलेक्ट्रॉन के ऊपर अंदर की तरफ, और ये अगर घूमेगा सर्कुलर पाथ आते ही वहाँ पर एक सेंट्रीपिटल फोर्स तो लगेगा ही, तो सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से वो घूम रहा है, है ना, तो वो चीज़ हम यहाँ पर यूज़ कर लिए हैं। बात समझ में आया, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The electrification by rubbing two body together is due to transfer of electrons, है ना, one body to another body, electron ही जाता है एक दूसरे से दूसरे में। The point charges each equal to 1 coulomb exert a force mutually by they are 1 meter apart in, है ना, बताओ क्या इजी है, बहुत सिंपल सवाल है। फोर्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, के मतलब nine into ten nine, है ना, अरे फोर्स का मतलब क्या होता है, K Q one Q two by R का स्क्वायर, तो के क्यू वन है one into one by distance कितना है 1 का स्क्वायर। आई थिंक यही आ गया क्या आंसर, सबको सॉल्व करो दिया जाएगा। Two sphere having surface area, surface charge density, surface charge density मतलब सिग्मा, सिग्मा क्या होता है बोलो तो, सरफेस चार्ज डेंसिटी, और इसका मतलब क्या होता है चार्ज बाय एरिया, है ना। तो कह रहा है कि, अ, सरफेस चार्ज डेंसिटी दो स्फीयर है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, अ, 2 और 3 से दिया हुआ है, रेडियाई दिया हुआ है three is to two, the ratio of charges on them क्या होगा। कहने का मतलब ये है कि दो स्फीयर है, एक ये है एक ये एज्यूम कर लो, इसका रेडियस आर वन, इसका रेडियस आर टू है, इस पर सिग्मा है सिग्मा वन, इस पर सिग्मा टू है, इस पर चार्ज है क्यू वन, इस पर चार्ज है क्यू टू। बात समझ आया? तो वो सोच के देखो क्यू सिग्मा वन का वैल्यू क्या लिखोगे, चार्ज पर यूनिट एरिया, तो Q one by area four pi R one का स्क्वायर, याद है एरिया स्फीयर का एरिया क्या होता है फोर पाई आर वन का, फोर पाई आर स्क्वायर होता है ना, वही यूज किए।
सिग्मा टू का वैल्यू क्या हो जाएगा, Q two by four pi R two का स्क्वायर। अगर दोनों को पकड़ के डिवाइड कर दूँ तो फोर पाई से फोर पाई तो कट ही नहीं गया, तो क्या बचेगा Q one by Q two, और यहाँ से हो गया आर वन का स्क्वायर इंटू are to का होल स्क्वायर। बात समझ आया? यहाँ से तो क्या पूछा है, रेशियो ऑफ चार्जेस, यानी Q one by Q two ही पूछा है, तो इसलिए Q one by Q two क्या हो जाएगा, आर वन का स्क्वायर यानी कि sigma one by sigma two, R one का स्क्वायर बाय are to का square. Sigma one by sigma two दिया है दो बाय तीन, R one by R two दिया है three by two into three by two, क्योंकि स्क्वायर था तो इसलिए दो बार लिख दिया, थ्री से थ्री खत्म, दो से दो खत्म, यानी थ्री बाय टू हो गया आंसर। बात समझ आया? चार्ज पर यूनिट एरिया होता है सिग्मा, है ना, तो चार्ज हो गया स्फीयर पे क्यू, एरिया हो गया फोर पाई आर स्क्वायर, दोनों के रेशियो पूछा तो हमने दोनों को पकड़ करके डिवाइड कर दिया, है ना, बात समझ आया? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। An electron sorry electric charge Q is placed at one corner of the cube A, एक ही कॉर्नर पर रखा गया, then electric field one of its face, है ना, on one of its face will be, क्या होगा, सोचो ध्यान से। एक क्यूब है ऐसे, ये रहा क्यूब, है ना, हमको बहुत देर नहीं लग रहा बनाने में, चलो ठीक। Electric charge Q is placed at one of its corner of the cube, एक कॉर्नर पे रखा है, कॉर्नर ये होता है, एज इसको बोलते हैं, एज बोलते हैं इसको, किनारा, ये कॉर्नर हो गया यहाँ पर क्यू, ठीक है, यहाँ पर रखा गया है। तो कह रहे हैं then electric flux on one of its face will be, इसके एक फेस से कितना फ्लक्स पास कर रहा होगा, सपोज कर लेते हैं, then electric flux on one of its face will be, okay, चलो ठीक है, देखो ध्यान से, देखो इसमें प्रॉब्लम कहाँ आ जाएगा, दो सवाल हो सकता है, क्योंकि ये चार्ज से जो भी फ्लक्स बोल रहे हैं इससे तो नहीं निकलेगा, समझना बात को, क्योंकि इसके पैरेलल ही ELECTRIC FIIELD निकल रहा होगा, इससे भी नहीं निकल रहा होगा और इससे भी नहीं निकल रहा होगा, है ना। तो ये तीन तो गया, जो बचा है इस तीन से फ्लक्स निकल रहा होगा। अच्छा सोच के देखो नेट फ्लक्स क्या होगा, अगर हम पूछें फ्लक्स नेट क्या हो जाएगा, तो इस चार्ज का वन एट्थ पार्ट ही अंदर में होगा। ये बात समझ रहे हो, नहीं समझ रहे हो? जैसे अगर हम पूछें कि एक, आ, मान लो चार्ज को एक तरह से गेंद समझ लो, ठीक है, तो कॉर्नर पे जब चार्ज है तो उस गेंद का वन एट्थ पार्ट ही अंदर होगा ना, वन एट्थ पार्ट ही अंदर होगा। अगर फेस पे होगा तो ऐसे, चलो हम दिखाते हैं। मान लो कि अगर हम इस चार्ज को इसके फेस पर रखें तो चार्ज का आधा हिस्सा अंदर, और आधा हिस्सा बाहर। बात समझ? अगर हम बोलेंगे एज पर रखें तो एज पर रखेंगे तो क्यू बाय फोर अंदर, थ्री क्यू बाय फोर बाहर, है ना, ये एज पर रखा गया था। अगर हम कॉर्नर पर रख रहे हैं या फिर एक सपोज करो आलू को काटो, ऐसे काटो आधा, ऐसे काटो वन फोर्थ, ऐसे काटोगे तो वन एट्थ बचेगा ना, तो वो हिस्सा सिर्फ कॉर्नर पे फिट होगा, कॉर्नर पे, बात समझा? तो ये चीज़ आ जाएगा। तो Q by eight epsilon zero हो गया, यहाँ से Q by eight epsilon zero net flux हो गया। नेट फ्लक्स सिर्फ तीन फेस से पास करेगा अब, क्योंकि इस तीन फेस का तो कोई सेंस बनेगा नहीं। पहला इस फेस से पास करेगा, इस फेस से और फ्रंट वाले फेस से पास करेगा। इस तीन फेस से तीनों बराबर हो जाएगा। तो फ्लक्स थ्रू वन फेस पूछ रहा है इसने, फ्लक्स थ्रू वन फेस। तो सपोज करो ये थ्री फाइव के बराबर हो गया, मतलब फाइव का वैल्यू क्या हो जाएगा, Q by twenty four epsilon zero. तो Q by twenty four epsilon zero is the answer, ठीक है। बाकी तीन फेस से नहीं निकलेगा, है ना, जो तीन जो एडजेसेंट फेस होंगे उससे नहीं होगा। बाकी इसको सवाल को थोड़ा ढंग से पूछना चाहिए था कि अपोजिट फेसेस पे से कितना फ्लक्स आना चाहिए था, है ना। दैट्स अ गुड क्वेश्चन। आगे बढ़े। According to the Gauss theorem, electric field of the infinitely long straight wire inversely proportional to, क्या होता है स्ट्रेट वायर के कारण? According to Gauss theorem the electric field infinitely long, याद है ना क्या होता है formula, lambda by two pi epsilon zero R. R क्या है इस वायर से रेडियस है ना, रेडियस, डायमीटर नहीं। डिस्टेंस क्यों नहीं ले रहे हैं, है ना, डिस्टेंस होता है एक्चुअल पाथ, है ना, कहीं से कहीं चलेगा तो उस पर तो डिपेंड नहीं करेगा, रेडियस पे डिपेंड करेगा, है ना, इसलिए याद रखना है। Which of the following statement is correct? Charge Q on the body is always given by Q equal to any, है ना, where n is any integer, positive और negative. सही लग रहा है हमको देखने में, ठीक है। By convention the charge on electron is taken to negative, ये भी सही लग रहा है हमको। The fact that, uh, electric charge is always integral multiple of term to the quantization of charge, ये भी सही लग रहा है। The quantization of charge is experimentally de-, demonstrated by Newton in, uh, ये गलत है, डी गलत है, है ना, आर इनकरेक्ट, तो डी गलत है क्योंकि हम बताएँ मिलिकन ने बताया था ये बात, है ना। आई थिंक ए बी सी सही है, डी गलत है, जो पूछ रहा था कि गलत कौन सा है, है ना, इनकरेक्ट पूछा था, इसलिए डी ही सही आंसर है। बस समझा, ठीक है ना। ये देखो बहुत अच्छा, थोड़ा सा वर्ड घूम जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये किसने ढूंढा था, मिलिकन ने, है ना। तो क्वांटाइजेशन हम शुरुआत में बता चुके हैं, क्वांटाइजेशन किसने बताया था, मिलिकन ने। यहाँ पर देख लो, ये कल हम बताएँ जिसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा उससे ज़्यादा ELECTRIC FIIELD लाइंस निकलेगा, जिसका मैग्नीट्यूड कम उससे कम लाइंस निकलेगा। तो यहाँ सीधा साफ साफ दिख रहा है कि मैग्नीट्यूड ऑफ ए इज ज़्यादा, है ना, और ए पॉजिटिव है इसलिए निकल रहा है, बी निगेटिव है इसलिए वहाँ पर जा रहा है, तो ए का ज़्यादा है इसलिए इस तरह का फोटो वोटो बना है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
इसमें क्या हो रहा है जी, यहाँ पर देखो तो कहीं ना कहीं तुमको लग रहा है क्या कि फैल रहा है थोड़ा, है ना, ऐसा है ना, ऐसा लग रहा है। थोड़ा देखो ध्यान से कैसे सीन होगा। अगर हम ये कह दें कि P वाले पर फोर्स लग रहा होगा, यहाँ पर ELECTRIC FIIELD E1 होगा तब यहाँ पर E2 होगा, तो इधर की तरफ लग रहा होगा जो भी क्यू ई वन है ना, यहाँ पर लग रहा है क्यू ई टू, ऐसा लग जाएगा। इस पर प्लस इधर की तरफ फोर्स एफ वन, इसको हम कह देते हैं फोर्स टू, और ऑब्वियसली एफ वन ज़्यादा हो जाएगा एफ टू से, तो ये पूरा का पूरा डायपोल भाग जाएगा। अब एक बात याद रख लो कि अगर हम, अ, यूनिफॉर्म ELECTRIC FIIELD में रखते हैं, यूनिफॉर्म ELECTRIC FIIELD में डायपोल को रख देते हैं, डायपोल को, उस पर कोई फोर्स नहीं लगता है, जितना इधर उतना ही इधर, वहाँ पर नेट टॉर्क लगता है। लेकिन यहाँ पर नॉन यूनिफॉर्म ELECTRIC FIIELD है, अगर है ना, figure shows ELECTRIC FIIELD lines which is dipole P, which of the following stand, dipole will not experience any force, ये तो गलत हो गया। नॉन यूनिफॉर्म ELECTRIC FIIELD में नेट फोर्स लगेगा, साफ दिख रहा है कि एफ वन ज़्यादा है, है ना, क्योंकि वहाँ पर ELECTRIC FIIELD, सॉरी एफ वन ज़्यादा नहीं, एफ वन कम है ना, एफ वन कम हो गया क्योंकि ई वन कम है, इसलिए ये डायपोल उधर की तरफ घसक जाएगा अंदर, है ना। Dipole will experience a net force toward right नहीं, left, left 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 left, good. देखो छोटा सा बात मामला गड़बड़ा देता है ना, बी और सी भी गलत है, है ना। अपवर्ड तो नहीं जाएगा, इधर नहीं जाएगा, लेफ्ट जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ई वन ज़्यादा, E one is greater than E two, जिधर क्लोज उधर की तरफ ELECTRIC FIIELD ज़्यादा, ठीक है। और यहाँ पर कह रहा है कि, अ, खे बताओ क्या होगा आंसर, अभी तुरंत सब बता चुके हैं ये सारा कहानी। क्या होगा इसमें, इन्फिनाइटली, अ, लॉन्ग, जो infinite plane sheet, sigma by two epsilon zero, A का क्यू, ए का क्यू, ठीक है। Infinitely plane sheet of uniform thickness, sorry पहले infinite long uniform charged wire, C का पी, सी का पी, और हु, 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 क्या बात है। अब ये, ये बोलोगे बी का सर आर कैसे हुआ, देखो ध्यान से कहाँ कहना चाहते हैं, infinitely plane charge sheet of uniform thickness, plane sheet है चार्ज का, अगर चार्ज है तो इधर भी चार्ज हो गया और इधर भी चार्ज हो गया, ठीक है। इस कारण यहाँ पर ELECTRIC FIIELD क्या होगा, तो सर इसके कारण भी होगा sigma by two epsilon zero, और इसके कारण भी ना होगा plus sigma by two epsilon zero, दोनों जुड़ जाएगा सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो। बात समझ में आया? इसलिए यहाँ पर बी का आर भी हो गया, दैट्स द करेक्ट आंसर। बात समझ में आया? ये तो याद ही हो जाएगा, है ना। चलो ठीक है, तो सारे क्वेश्चंस खत्म हो गए, है ना। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस का अगला वीडियो आ जाएगा माइंड मैप के तौर पर, और उसका फिर सारा का सारा सॉल्यूशन हम इसी तरह से कर लेंगे। अगर कुछ और इंप्रूवमेंट चाहिए तो हमको कमेंट कर देना, तो हम उसको काउंटर करेंगे। मिलते हैं, शेयर कर दो और अपने दोस्तों से बोलो कि सब्सक्राइब करें और मज़े लो, एंजॉय करो और अच्छे मार्क्स गैदर करो, है ना। मिलते हैं, बाय, ठीक है।